Let us start with today session. चलो बच्चों फटाफट बेटा आज का सेशन शुरू करते हैं। यस, देखो यार, कल हम लोगों ने पढ़ा था, कल बेटा जो हमने पढ़ा था कंसेप्ट ऑफ मॉडिफाइड आईआरआर पढ़ा था। आई होप कल का जो मॉडिफाइड आईआरआर का कंसेप्ट था आप सबको अच्छे समझा है। आज हमें कुछ नए कंसेप्ट और पढ़ने हैं। Good evening, good evening. Yes Rahul, आज पूरा प्रैक्टिकल पूरा खत्म हो जाएगा। यस, अरे बहुत आगे चले गए हम लोग। ओके, ये बेटा हमें पढ़ना था। चलिए लेट अस स्टार्ट। बच्चों देखिए, आप सबको पता है कैपिटल बजटिंग में, कैपिटल बजटिंग में अगर आपको डिसीजन लेना है, आपके पास अलग अलग टेक्निक है। Payback period, NPV, ARR, IRR, ऐसे अलग टेक्निक है फॉर डिसीजन मेकिंग टेक्निक है, राइट। <coughs> उसमें से बच्चों देखो नॉर्मली क्या होता है, हम लोग क्या बोलते हैं, अगर आपके पास दो mutually exclusive project, if you remember मैं बताया था म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में क्या आता है, दो होंगे बेटा प्रोजेक्ट, दो में से आपको एक सिलेक्ट करना है। अगर आपको एनपीवी यूज करना है, आप दोनों का एनपीवी निकालोगे, जिसका एनपीवी क्या होगा ज्यादा, वो बेटा प्रोजेक्ट बढ़िया प्रोजेक्ट होगा। अगर आप आईआरआर यूज करोगे, जिसका बेटा आईआरआर क्या होगा ज्यादा, that is a better project बेटा कहा जाएगा। बट समटाइम क्या होता है, एनपीवी एंड आईआरआर मेथड ये दोनों बेटा कॉन्फ्लिक्ट रिजल्ट प्रोवाइड करेंगे। मतलब इसका मतलब क्या है, मेरे पास दो प्रोजेक्ट है, मेरे पास दो प्रोजेक्ट है ए और बी, मेरे पास दो प्रोजेक्ट है A and B. It may happen that NPV technique से प्रोजेक्ट ए बेटर होगा, एनपीवी के हिसाब से प्रोजेक्ट ए बेटर होगा और आईआरआर के हिसाब से प्रोजेक्ट बी बेटर। ऐसा भी हो सकता है बेटा जी, बात समझाएगा बेटा। समटाइम ऐसा भी हो सकता है कि मेरे पास दो प्रोजेक्ट है, मुझे एक चूज करना था, जब मैं एनपीवी से करने गया तो प्रोजेक्ट ए मुझे अच्छा लग रहा था, और जब मैं आईआरआर से करने गया तो मुझे प्रोजेक्ट बेटा मुझे बी बेटा जी मुझे अच्छा लगा। ओके, अब मैं कंफ्यूज हूं किसकी बात करूं, एनपीवी या फिर आईआरआर की। यहां पे थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। अब जब बेटा कॉन्फ्लिक्ट, अब सवाल होता है ये कॉन्फ्लिक्ट होता क्यों है, तो बच्चों ने कहा वो बताया गया कॉन्फ्लिक्ट होने की तीन वजह आपको दी है। There are three reasons of conflict, तीन बच्चों वजह है। सबसे पहला है टाइम डिस्पैरिटी। कॉन्फ्लिक्ट बच्चों होने की बच्चों पहले बच्चों वजह क्या बेटा जी देखिए टाइम डिस्पैरिटी। सेकंड वजह देखिए, बस सेकंड बच्चों वजह देखिए, सेकंड बच्चों वजह देखिए, जस्ट वन मिनट, पहली वजह टाइम डिस्पैरिटी, क्या हो रही है, जस्ट वन मिनट, यस बेटा, अब देखो बच्चों मैं आपको बता रहा था कॉन्फ्लिक्ट बच्चों होने की तीन बच्चों वजह है। One is time disparity, second बेटा है साइज डिस्पैरिटी और थर्ड है लाइफ डिस्पैरिटी। तीन बच्चों वजह, कौन से बच्चों देखो, टाइम डिस्पैरिटी, पेन क्यों नहीं चल रहा आज, क्या हो गया, हाथ से लिख रहा है पर पेन नहीं चल रहा यार, क्या प्रॉब्लम हो रहा है। ओके शुभ एक काम करो, थोड़ा सा बेटा आज लैपटॉप तकलीफ दे रहा है मुझे लगता है, जब तक पेन बेटा स्टार्ट नहीं होता है तब तक के लिए मैं ओरली बताऊं, टेंशन मत लीजिए बेटा, ठीक है बच्चों। आईआरआर और बेटा एनपीवी मेथड में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है, जो झगड़ा बेटा हो रहा है, तीन वजह। फर्स्ट बेटा है टाइम डिस्पैरिटी, सेकंड बच्चों है साइज डिस्पैरिटी और थर्ड बच्चों है लाइफ डिस्पैरिटी। अब इसका मतलब क्या, प्लीज समझना, और ये हर एक केस को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ये सब पे बच्चा लोग एग्जाम में थियरी और प्रैक्टिकल दोनों एमसीक्यू बन सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टाइम डिस्पैरिटी की। टाइम डिस्पैरिटी की आप देख सकते हो, एग्जाम्पल देखिए आपका अच्छे से दिख रहा होगा। आपके साथ दो प्रोजेक्ट है, एक काम करो नालायक, एक काम करो बच्चा लोग, काम करो बच्चा लोग, एक काम करो, ये बच्चों जो दो बेटा प्रोजेक्ट है इसको अच्छे से देखो एक बार। थैंक यू मेरे सुमित, थैंक यू मेरे भाई सुमित। रक्षा जी सेशन अभी स्टार्ट हुआ बेटा, ज़्यादा मैंने कुछ नहीं पढ़ा क्योंकि आज थोड़ा सा टेक्निकल इशू था तो मुझे लेट, लेट आया मैं ऑनलाइन। ओके, बस मैंने अभी पढ़ाना शुरू किया।
दो बच्चों प्रोजेक्ट है, इन्वेस्ट कितना किया बताओ सर? फर्स्ट में कितना इन्वेस्ट किया है? दो लाख बीस हजार। सेकंड में कितना इन्वेस्ट किया? दो लाख बीस हजार। तो इन्वेस्टमेंट दोनों में सेम है भाई लोग, इन्वेस्टमेंट दोनों में सेम है। अब इनफ्लो, फर्स्ट का इनफ्लो कितना है? सिक्सटी टू, फिर एटी। इनिशियल इन्वेस्टमेंट दोनों का सेम है और लाइफ भी चार साल का है और दोनों का इनफ्लो दिया है। हमने क्या किया बेटा जी, कॉस्ट ऑफ कैपिटल टेन परसेंट दिया। हमें बोला गया था ये दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट है, मैं दोनों में से एक चूज करना। बोला एक काम करते हैं, कोई एक चूज करने का एनपीवी मेथड यूज करते हैं। क्या यूज करने का? एनपीवी बहुत बढ़िया होता है। आपको एनपीवी निकालना आता है क्या? अरे निकालेंगे ना सर, प्रोजेक्ट ए का एनपीवी, ए का एनपीवी, प्रोजेक्ट वन का एनपीवी निकालने के लिए पांच कॉलम बनाएंगे, year, particular, cash flow, discounting factor, discounting cash flow. उससे हमने क्या किया, प्रोजेक्ट वन का एनपीवी निकाला। सेम थिंग मुझे प्रोजेक्ट टू का एनपीवी निकाला, कितना फैक्टर है? टेन परसेंट। जब मैंने ए का जब एनपीवी मिला, ए का एनपीवी कितना आ गया? सेवेंटी थ्री थाउजेंड। और जब बी, जब बी या टू का निकाला एनपीवी कितना आ रहा है? सिक्सटी टू थाउजेंड। हमें दोनों का एनपीवी मिला। फर्स्ट का कितना मिला? सेवेंटी थ्री थाउजेंड। सेकंड में कितना मिला? सिक्सटी टू थाउजेंड। अब बताओ एज पर एनपीवी किसको चूज करेंगे? अरे सर जी फर्स्ट को, क्योंकि फर्स्ट का एनपीवी ज्यादा है, तो बच्चा एनपीवी के हिसाब से फर्स्ट बेटर प्रोजेक्ट है। एकदम चिल मार के सबको समझा? किसने बोला यार एनपीवी क्यों, why not IRR, let us find IRR. तो क्या फर्क पड़ता है, निकालते आईआरआर। हमें दोनों का आईआरआर भी निकाला, आपको आईआरआर निकालना आता है। हमने जब आईआरआर निकाला हमको पता चला फर्स्ट का आईआरआर कितना है? ट्वेंटी टू है, सेकंड का आईआरआर ट्वेंटी फाइव। अब किसका आईआरआर ज्यादा है? सेकंड का। तो आईआरआर के हिसाब से सेकंड प्रोजेक्ट बेस्ट है। गड़बड़ होगी। एनपीवी के हिसाब से फर्स्ट प्रोजेक्ट बेस्ट है, आईआरआर के हिसाब से सेकंड प्रोजेक्ट बेस्ट है। अब ऐसा कॉन्फ्लिक्टिंग मतलब अपोजिट रिजल्ट क्यों आ रहा है? Why there is such opposite result? बच्चों मैं रीजन बताऊंगा, आप देखना। दोनों प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट सेम है, दोनों का लाइफ भी सेम है, इन्वेस्टमेंट सेम है, लाइफ भी सेम है, बड़े कॉन्फ्लिक्ट होने की वजह देखिए। प्रोजेक्ट ए में, प्रोजेक्ट ए में स्टार्टिंग में कैश फ्लो कम था, फिर कैश फ्लो बढ़ा, फिर और बढ़ा, फिर कैश फ्लो और बढ़ा। प्रोजेक्ट ए में वन में इनिशियल कैश फ्लो कम थे, धीरे धीरे कैश फ्लो बढ़ते गए। वही प्रोजेक्ट टू में इनिशियली कैश फ्लो ज्यादा था और धीरे धीरे कम होता गया। बात समझना, यहां पे दो, ऐसा दोनों में एनपीवी और पेबैक, सॉरी एनपीवी और आईआरआर में कॉन्फ्लिक्ट रिजल्ट क्यों आ रहा है कि दोनों प्रोजेक्ट का लाइफ भी सेम था, इन्वेस्टमेंट भी सेम था, बट यहाँ पे कैश फ्लो में फर्क पड़ रहा था। एक बच्चों प्रोजेक्ट में कैश फ्लो स्टार्टिंग में ज्यादा, स्टार्टिंग में कम थे, बाद में कैश फ्लो बढ़ते गए, और दूसरे बच्चों प्रोजेक्ट में स्टार्टिंग में कैश फ्लो ज्यादा था और बाद में क्या हो गए, कम हो गए। समझाएगा बच्चा लोग? तो This kind of difference is called as time disparity. क्या बोलते हैं बच्चों? टाइम डिस्पैरिटी। इसका मतलब क्या है, यहां पे एक प्रोजेक्ट में समय के साथ कैश फ्लो बढ़ रहा था और दूसरे में समय के साथ कैश फ्लो कम हो रहा है। तो जहां पे समय के साथ में कैश फ्लो में बदलाव हो रहा है, ये दोनों प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट सेम है, लाइफ सेम है, बट समय के साथ कैश फ्लो बदल रहा है, that is called as time disparity. क्या बोलते हैं बच्चा लोग? टाइम डिस्पैरिटी। अरे झेपा क्या नालायक, क्या सभी को टाइम डिस्पैरिटी का मीनिंग समझा क्या बेटा जी? पक्का? ओके। यहाँ पे बच्चों रीजन बच्चों दिया है, देखो रीजन बच्चों क्या दिया है, in case of project two more cash inflow initially, project two में स्टार्टिंग में इनफ्लो ज्यादा है बट वन में बाद में इनफ्लो ज्यादा है, तो इनफ्लो एक में स्टार्टिंग में ज्यादा है और एक में एंड में ज्यादा है, तो टाइमिंग में जो फर्क आ रहा है बेटा इसे बोलो टाइम डिस्पैरिटी। इसका मतलब एनपीवी और आईआरआर मेथड में कॉन्फ्लिक्टिंग मतलब अपोजिट रिजल्ट आने के पहला बच्चों वजह क्या थी, फर्स्ट बच्चों वजह बेटा क्या थी, फर्स्ट बच्चों वजह हमारे बच्चों क्या थी बताइए, यहां पे टाइम डिस्पैरिटी। अब क्या किया जाए, ये तो एग्जाम में एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकता है, व्हाट इज टाइम डिस्पैरिटी। दो बच्चों प्रोजेक्ट का इनफ्लो का पैटर्न चेंज हो रहा है, इसे हम बोलते हैं टाइम डिस्पैरिटी। अब इसको रेक्टिफाई कैसे करेंगे, तो जब भी समय आता है बच्चों टाइम डिस्पैरिटी का, आपको हमेशा निकालना पड़ेगा modified NPV and modified IRR. बच्चों अभी मेरा पेन यहाँ पे चल रहा है क्या? नहीं चल रहा यार। एक काम को नालायक, अगर बेटा आपके पास बच्चों नोटबुक होगा, पेन होगा तो लिख के लीजिए, प्लीज लिख के लीजिए, मैं जो बता रहा हूं लिखो, वहां पे लिखो बेटा, हेडिंग दीजिए टाइम डिस्पैरिटी। बच्चों हेडिंग दीजिए टाइम डिस्पैरिटी, प्लीज लिखिए, मैं बोल रहा हूं, हेडिंग बच्चों दीजिए time disparity. Time disparity arises, time disparity arises when there is, when there is change in cash flow pattern. Time disparity arises when there is, when there is change in cash flow pattern, when there is change in cash flow pattern, when there is change in cash flow pattern, change in cash flow pattern, when there is change in cash flow pattern according to time, change in cash flow pattern according to time, मतलब समय के साथ कैश फ्लो पैटर्न में बदलाव हो रहा है।
ओके, इसे हम बच्चा लोग क्या बोलते हैं? बच्चा लोग टाइम डिस्पैरिटी बोलते हैं। नीचे लिखो सॉल्यूशन ऑफ टाइम डिस्पैरिटी, नीचे लिखो सॉल्यूशन ऑफ टाइम डिस्पैरिटी। क्या करना चाहिए, सॉल्यूशन, हल क्या निकाला जाए। लिखो in case of time disparity, in case of time disparity, in case of time disparity always use, in case of time disparity always use modified NPV and modified IRR. In case of time disparity, always use modified NPV and modified IRR. In case of time disparity, in case of time disparity, use modified IRR and modified NPV. हमने यहाँ पे क्या देखा था इस क्वेश्चन में? टाइम डिस्पैरिटी हो रहा था, तकलीफ थी। एनपीवी निकाला, प्रोजेक्ट 1 बढ़िया निकला, आईआरआर निकाला, प्रोजेक्ट 2 बढ़िया निकला, एनपीवी आईआरआर दोनों में झगड़ा चला था। हमने बोला एनपीवी आईआरआर आप दोनों झगड़ा कर रहे हो, आप दोनों भी भाड़ में जाओ, आप दोनों भाड़ में जाओ, हम दोनों को यूज नहीं करेंगे, हम यूज करेंगे मॉडिफाइड एनपीवी और मॉडिफाइड आईआरआर। ये मॉडिफाइड एनपीवी मॉडिफाइड आईआरआर दोनों एक ही बात बोलेंगे, दोनों बिल्कुल झगड़ा नहीं होगा। हमने निकाला मॉडिफाइड एनपीवी और आईआरआर। ये बेटा कैलकुलेशन करना आपको आता है, ये करने में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, डायरेक्ट सोल्यूशन देके बेटा जी। जब बच्चों देखिए उन्हें जब मॉडिफाइड एनपीवी निकाला, आप देख सकते हो मॉडिफाइड एनपीवी फर्स्ट प्रोजेक्ट के लिए कितना आ रहा है, 87,000 है। सेकंड के लिए कितना आ रहा है, 85,000 बच्चा लोग। फर्स्ट के लिए कितना बच्चा आ रहा है, 85,000 है। सेकंड के लिए कितना बच्चा आ रहा है, 85,000। अब बताओ as per modified NPV, as per modified NPV which project is better, 1 या 2? सर जी 1, क्योंकि 1 का मॉडिफाइड एनपीवी ज्यादा है। As per modified NPV concept project 1 is the better project. Chill मार के, चिल मार के। अब बताओ नालायक, आईआरआर के हिसाब से फर्स्ट प्रोजेक्ट का मॉडिफाइड आईआरआर कितना है, 19.57। सेकंड में कितना आ रहा है, 19.32। किसका ज्यादा है? अरे फर्स्ट का। As per modified IRR concept, as per modified IRR concept project 1 is the better project, project 1 is the better project. तो देखिए मॉडिफाइड एनपीवी ने भी किसको अच्छा बोला, 1 का अच्छा बोला। मॉडिफाइड आईआरआर ने भी किसको अच्छा बोला, 1 का अच्छा बोला। कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, दोनों की एक राय है। समझा क्या बेटा जी? इसका मतलब क्या है, in case of time disparity अगर आप एनपीवी और आईआरआर से डिसीजन लोगे तो कॉन्फ्लिक्ट आ सकता है, तो अब यूज क्या करोगे, मॉडिफाइड एनपीवी और मॉडिफाइड आईआरआर। तो एग्जाम में एमसीक्यू में क्वेश्चन कैसा आएगा, थ्योरी में क्वेश्चन कैसा आएगा।
बोलेंगे in case of time disparity, in case of time disparity which of the following method may give conflicting result. In case of time disparity which of the following method may give conflicting result. बच्चों कॉन्फ्लिक्टिंग कौन देगा? आईआरआर एंड एनपीवी, सिर्फ प्लेन आईआरआर प्लेन एनपीवी। और वही पूछ सकते हैं in case of time disparity which is the better method. Better method कौन है बच्चों? Modified NPV and modified IRR because they give same result. अरे समझा क्या नालायक, बोलो हाँ या ना। तो सबको टाइम डिस्पैरिटी क्या होता है, उसका सॉल्यूशन क्या है, समझ में आ रहा है क्या बच्चों? ये सारे बेटा जी अमेंडमेंट है पिछले तीन, ये आज का थर्ड सेशन है बेटा जी, ये तीसरे सेशन में मैं सारे अमेंडमेंट ही कर रहा हूं बेटा जी। इस चैप्टर में बहुत सारे अमेंडमेंट है, तो जितने भी आपके दोस्त दिसंबर में ग्रुप टू दे रहे सबको बोल दीजिए ये कैपिटल बजटिंग एंड न्यूमेरिकल के तीनों लेक्चर देखने के लिए, बिकॉज ये सारे अमेंडमेंट है। चलिए सबको झेपा टाइम डिस्पैरिटी, अरे बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, यस यस, सबको समझा? ऐसे एकदम उदास क्यों बैठे तुम लोग, क्या हो गया? तो जोश में हाँ नहीं कुछ तो बोल नालायक। क्लियर? यस। चलिए अब अगला, ये था टाइम डिस्पैरिटी बच्चों। अगला बच्चों देखिए साइज डिस्पैरिटी। अगला बच्चों को ने साइज डिस्पैरिटी, तो उसके लिए काम करते आप ये एग्जांपल देखिए साइज डिस्पैरिटी के लिए, पढ़ लो साइज डिस्पैरिटी। शिवानी जी पक्का दूंगा बेटा, पहले एक बार ये खत्म हो दो फिर टास्क दूंगा बेटा जी, पहले खत्म हो दो, मैंने पहले बताया जब तक कैपिटल बजट ही खत्म नहीं होगा मैं अगले टास्क नहीं दूंगा बेटा। चलिए ओके, अब देखो व्हाट इज साइज डिस्पैरिटी बच्चों। इफ रिमेंबर टाइम डिस्पैरिटी में क्या था, दोनों प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट सेम था बट कैश फ्लो पैटर्न बदल रहा था। एक समय के साथ कैश फ्लो बढ़ रहा था, एक में समय के साथ कैश फ्लो कम होता, वो टाइम डिस्पैरिटी था। अब आप देख सकते हो what is size disparity. Size disparity में क्या होता है, दोनों प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट ही अलग आता है। बात समझना, अगर इनिशियल इन्वेस्टमेंट सेम है तो टाइम डिस्पैरिटी हो सकता है, लेकिन अगर इनिशियल इन्वेस्टमेंट ही अलग है तो ऑब्वियसली ये कौन है, साइज डिस्पैरिटी। साइज मतलब साइज ऑफ इन्वेस्टमेंट, एक में कितना इन्वेस्ट किया है 5 लाख, सेकंड में कितना इन्वेस्ट किया है 7.5 लाख। क्या बात है, वेरी गुड, क्या बात, वेरी गुड बेटा जी।
तो बच्चों देखिए दोनों का बच्चों देखिए अगर आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट अलग है, it is a case of size disparity. तो ऐसे साइज डिस्पैरिटी में अगर आप एनपीवी और आईआरआर से करने जाओगे, ये क्वेश्चन में जो डेटा दिया है इसका एनपीवी निकालोगे तो आप नोटिस करोगे ए का एनपीवी कम आ रहा है और बी का एनपीवी ज्यादा आ रहा है। तो एनपीवी के अनुसार project B is the better project. But अगर आईआरआर के हिसाब से चलेंगे, as per IRR project A is the better project. Again conflicting result है भाई साहब। कॉन्फ्लिक्ट क्यों आ रहा है? कॉन्फ्लिक्ट क्यों आ रहा है? Because, because, because there is size disparity. Initial investment अलग अलग आ रहा है, इसके लिए यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। अब इस कॉन्फ्लिक्टिंग रिजल्ट के लिए क्या किया जाए? What should be done for this conflicting result? इसके लिए क्या किया जाए? ओके, अब सुनना बच्चा लोग, इसके लिए क्या करना चाहिए फॉर कॉन्फ्लिक्टिंग रिजल्ट के लिए। सर जी प्लीज सुनना, टाइम डिस्पैरिटी में हमने मॉडिफाइड एनपीवी और मॉडिफाइड आईआरआर निकालने, निकाल के हमने तकलीफ मिटाई थी, बट साइज डिस्पैरिटी थोड़ा सा अलग चीज है। साइज डिस्पैरिटी क्या बोलता है? In case of size disparity अगर आपको कंफ्यूजन मिटाना है तो you have to use incremental approach. Use क्या करना बच्चों? इंक्रीमेंटल अप्रोच। अब देखो व्हाट इज इंक्रीमेंटल अप्रोच। जिन बच्चे बेटा मेरे क्लास बेटा किए, मैंने डिस्क्रिप्टिव सब में बच्चा लोग मैंने इंक्रीमेंटल अप्रोच करवाया बेटा जी, राइट ना। जिनको नहीं पता शॉर्ट में देखिए व्हाट इज इंक्रीमेंटल अप्रोच। सुनना, आपके दो प्रोजेक्ट है। इंक्रीमेंटल का मतलब क्या है? इसके बदले वो लेने से क्या होगा, डिफरेंशियल बोलते हैं। मतलब इंक्रीमेंटल में क्या करते हैं, आपको एनपीवी निकालना है। हम एनपीवी ना ए का निकालेंगे ना बी का निकालेंगे, हम दोनों के डिफरेंस का एनपीवी निकालेंगे, ए के बदले बी में जाने से। अब बताओ इसका मतलब क्या है? ए में कितना इन्वेस्टमेंट क्या था? पांच लाख। बी में कितना इन्वेस्टमेंट था? साढ़े सात लाख। ए में कितना इन्वेस्टमेंट था? पांच लाख। बी में कितना था? साढ़े सात लाख। डिफरेंशियल कितना है? ढाई लाख। मैंने क्या किया, इन्वेस्टमेंट ए का लिया, बी का लिया, ये डिफरेंशियल, डिफरेंस, डिफरेंस कितना बच्चा लोग? ढाई लाख का है। ओके, फिर कैश फ्लो, इनफ्लो, ए का सवा छह लाख, बी का नौ लाख पंद्रह हजार। हम कौन सा लेंगे नालायक? डिफरेंशियल लेंगे। हम लोग बच्चे क्या लेंगे? डिफरेंशियल लेंगे। अरे झेप रहा है क्या बच्चा लोग? तो डिफरेंशियल आउटफ्लो कितना आ रहा है? ढाई लाख। और डिफरेंशियल इनफ्लो कितना आ रहा है? उनतीस लाख। और उसका हम लोग क्या निकालेंगे? आईआरआर निकालेंगे।
आईआरआर पता आपको, प्रेजेंट आईआरआर के लिए बच्चों क्या करेंगे, याद है ना बेटा आईआरआर के लिए? ओके बच्चों आईआरआर के लिए तो डायरेक्टली कर सकते हैं बेटा, याद है कि डायरेक्टली हम कर सकते हैं, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो और आउटफ्लो दोनों इक्वेट करो बच्चा लोग, उसे आईआरआर मिल जाएगा। एक बार कैलकुलेशन देख लो बच्चों। तो मैं क्या बता रहा हूँ, in case of size disparity हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंशियल इंक्रीमेंटल, आउटफ्लो का डिफरेंस लेंगे, इनफ्लो का डिफरेंस लेंगे और उस डिफरेंशियल अमाउंट का हम लोग आईआरआर निकालेंगे। मॉड्यूल में कैलकुलेशन दिया है, देख लीजिए, हम उस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम डिफरेंशियल अमाउंट का आईआरआर निकालेंगे। अगर आपका आईआरआर अभी कितना आ रहा है, 16% आ रहा है। भाई साहब हर कंपनी का कुछ कॉस्ट ऑफ कैपिटल होता है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब क्या है, जो आपको कैपिटल होल्डर को देना है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब क्या है, जो कैपिटल के लिए देना है। भाई साहब कैपिटल इस क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना था, 10%। आपको कैपिटल के लिए देना कितना था, 10%, बट आईआरआर कितना आ रहा है, 16%। कैपिटल पे देना कितना आता, 10%, बट आपका आईआरआर इंटरनल रेट डिफरेंशियल का आईआरआर 16 आ रहा है। तो कहने से डिफरेंशियल का आईआरआर आपके कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज्यादा है। अगर डिफरेंशियल का आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा है तो हम सेकंड प्रोजेक्ट मतलब बी को सिलेक्ट करेंगे। सर नहीं समझा, आ, पायल जी इतना रिक्वेस्ट करा बेटा जी, अगर आपको टाइम देख के बेटा लेक्चर अटेंड करना है तो please do not attend this lecture बेटा, मैं पहले इतना रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। लेक्चर कब तक चले बेटा मेरे हाथ में नहीं है, मुझे मैंने कल भी बताया था आज मैं क्या क्या कंसेप्ट लेने वाला बेटा जी, उतने कंसेप्ट होने के बाद में लेक्चर बंद करूंगा बेटा जी। और थोड़ा सा जब तक बेटा जी पेन या कुछ ना कुछ सपोर्ट कर तब तक बेटा, बाकी कुछ नहीं, राइट। <coughs> अब सुनना बेटा, जो बता रहा था बेटा मैं आपको जो बता रहा था, हमने क्या बोला, in case of size disparity investment अलग अलग बेटा जी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चा लोग, उसके लिए बेटा जी हमको क्या करना पड़ेगा, वह है टू कैलकुलेट। हमें क्या करना पड़ेगा, इंक्रीमेंटल अप्रोच यूज करना पड़ेगा। हम लोग बच्चों क्या करेंगे, आउटफ्लो का डिफरेंस लेंगे, इनफ्लो का डिफरेंस लेंगे और इस डिफरेंशियल अमाउंट का आईआरआर लेंगे। तो कंक्लूजन क्या बोलता है, अगर आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज्यादा है, वो जो डिफरेंशियल अमाउंट का जो आईआरआर है, if IRR of differential amount is greater than cost of capital, if IRR of differential amount is greater than cost of capital, then select project B, and if IRR is less than cost of capital, then select project A. Simple है बेटा जी, डिफरेंशियल का आईआरआर निकालो, वो आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज्यादा है तो चूज क्या करेंगे, प्रोजेक्ट।
बी। अगर बेटा जी आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम है तो सिलेक्ट क्या करेंगे, प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करेंगे। सबको समझा क्या अक्षरा जी? बेटा सिंपली मैं बता रहा हूँ, सिंपली क्या बता रहा हूँ मैं आपको, देखो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दो बड़ा प्रोजेक्ट है, दोनों का बड़ा इन्वेस्टमेंट अलग अलग है, तो आप क्या करेंगे, डिफरेंस अमाउंट लो बेटा। देखो डिफरेंस मतलब क्या है एक्चुअल बेटा, क्या रहा है आज मेरा पेन नहीं चल रहा है बेटा, नहीं तो मैं बता अच्छे से बताता, पेन नहीं चल रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रहा है नहीं समझा पेन का, तो प्रॉपर ये सब सॉल्व करके बताने वाला था मैं। ठीक बेटा जी, क्रफ क्रक्स लिखवा दे दूंगा, क्रक्स लिखवा के दूंगा बेटा जी, क्रक्स लिखवा के दूंगा। ये सारे बेटा अमेंडमेंट है, ओल्ड मॉडल में नहीं मिलेंगे बेटा जी, ये सारे बेटा अमेंडमेंट है बेटा जी, सारे अमेंडमेंट है, ओल्ड मॉडल नहीं था। और डेफिनेट ट्रस्ट में ये डिसअम्बर में पक्का आएगा, दिसंबर इस पे क्वेश्चन पक्के आएंगे दिसंबर में। <coughs> ओके बेटा जी, मैं आपको क्या बता रहा था, दोनों प्रोजेक्ट इन्वेस्टमेंट अलग है, उसे बोलते हैं साइड डिस्पैरिटी बोलते हैं। इनका साइड डिस्पैरिटी क्या करेंगे, यूज इंक्रीमेंटल डिफरेंशियल, इसका इन्वेस्टमेंट पांच लाख, इसका इन्वेस्टमेंट साढ़े सात लाख, कितना डिफरेंशियल है, ढाई लाख डिफरेंशियल है, इसे बोलेंगे आउटफ्लो। इसका बेटा इन्वेस्टमेंट कितना बच्चों, सवा छह लाख है, सॉरी इनफ्लो सवा छह लाख है, इसका नौ लाख पंद्रह हजार है, कितना फर्क आएगा रे, आई थिंक कुछ तो दो लाख नब्बे हजार शायद से आएगा बेटा। ये डिफरेंशियल आउटफ्लो है, वो ये डिफरेंशियल इनफ्लो, डिफरेंस का, इसका आईआरआर निकालो। भाई साहब आईआरआर कैसे करेंगे, present value of this outflow and present value of inflow, ऐसा रेट जिसके लिए आउटफ्लो का प्रेजेंट वैल्यू और इनफ्लो का प्रेजेंट दोनों सेम आएगा, उसे आईआरआर बोलते हैं। एक बार देख लो, आपको जमेगा बेटा कैलकुलेशन। आप आईआरआर निकालो, ये सब जब कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे बच्चों आईआरआर कितना आ रहा है, सोलह परसेंट आ रहा है। आप डिसीजन कैसे लेंगे, आईआरआर मिला, compare the IRR with the cost of capital. Sir IRR सोलह परसेंट आया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल सर सब में दस परसेंट आया था। मैं बोलूंगा मुझे इतना सब मत बताओ, इतना बताओ क्या आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से बड़ा है क्या? यस सर, अगर आईआरआर जो सोलह परसेंट है वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा आ रहा है तो सिलेक्ट करो सेकंड प्रोजेक्ट मतलब बी। अगर आपका आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम आ रहा है तो सिलेक्ट करो प्रोजेक्ट ए। अरे सिंपल सी बात है, इंक्रीमेंटल का मतलब क्या होता है, ए के बदले बी लेने से, ए के बदले बी लेने से, ए मांग रहा था पांच लाख और बी मांग रहा है साढ़े सात लाख, ए के बदले बी लेने से ढाई लाख का एडिशनल आउटफ्लो हो रहा है। ए के बदले बी लेने से दो लाख नब्बे हजार का एडिशनल इनफ्लो हो रहा है। ए के बदले बी लेने से इतना एडिशनल आउटफ्लो हो रहा है, इतना एडिशनल इनफ्लो हो रहा है, उसी का आईआरआर लेंगे, मतलब क्या है, ए के बदले बी लेने से, डिफरेंशियल मतलब क्या है, ए के बदले बी लेने से अगर आपका आईआरआर ज्यादा आ रहा है।
ए के बदले बी लेने से अगर आपका आईआरआर बी को लेने से अगर आपका आईआरआर ज्यादा आ रहा है तो हम बी को क्या करेंगे, सिलेक्ट। और ए के बदले बी लेने से आपका बच्चों आईआरआर अगर कम आ रहा है तो ए को क्या करेंगे, सिलेक्ट। एकदम टॉपिक क्लोज, एकदम सिंपल है बेटा जी। सबको झेपा क्या? ओके बच्चा लोग, चलो बच्चों एक काम करते हैं बच्चों, फटाफट बेटा एक काम करते हैं, ये सारा बेटा हम लिखवा के देता हूँ कमेंट, चलो लिखवा के दो बेटा। चलो बच्चों एक काम करो, लिखो लिखो बच्चों, हेडिंग दीजिए साइज डिस्पैरिटी, साइज डिस्पैरिटी लिखिए बेटा जी। ये सबको झेपा क्या, ये सबको झेपा क्या नालायक, नहीं समझा? ये समझा कि नहीं समझा नालायक, समझा कि नहीं समझा? अब आईआरआर निकाल के बताओ ना, देखो यार इतना बस आईआरआर तो निकालना बेटा आपने, बस आईआरआर निकाल के बताओ, देखो फिर आंसर आ जाएगा, सिंपल है, बस आईआरआर निकालना है। और आईआरआर अगर कॉस्ट एक बार लिख के तो लो ना। <coughs> चलो बेटा एक काम करो, लिखो, पहले लिखो, हेडिंग दो बच्चों साइज डिस्पैरिटी, बच्चों हेडिंग दो साइज डिस्पैरिटी, बच्चों हेडिंग दो बच्चों साइज, हेडिंग दो साइज डिस्पैरिटी, हेडिंग दो बच्चों साइज डिस्पैरिटी, हेडिंग दो। ओके, साइज डिस्पैरिटी क्या बोलता है, साइज डिस्पैरिटी क्या बोलता है, लिखो। It arises, it arises when, it arises when initial investment of both the project is different. It arises when, it arises when initial investment of both the project is different. It arises when initial investment of, initial investment of both the project is different. Simple IRR Rahul beta, simple Rahul beta, simple IRR. It arises when initial investment of both project is different. Full stop. Solution, अब solution क्या करना चाहिए इस केस में, what should be done in such a case, in such a case, अभी solution मतलब इसके लिए क्या करना चाहिए, in such a case always use incremental approach, always use incremental approach. Exam MCQ question आ सकता है, in case of size disparity what is the best possible option, तो हम क्या बोलेंगे, यूज इंक्रीमेंटल अप्रोच। सिंपल है बेटा जी, यूज इंक्रीमेंटल अप्रोच। और फिर लिखो if IRR of, if IRR of incremental cash flow, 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 if IRR of incremental cash flow is greater than, is greater than, if IRR of incremental cash flow is greater than cost of capital, is greater than cost of capital, is greater than cost of capital, then select, then select project B, then select project B, and if IRR of, and if IRR of, and if IRR of incremental cash flow, if IRR of incremental cash flow, मैं IRR बात बोल रहा हूं, मॉडिफाइड IRR नहीं, only IRR. If IRR of incremental cash flow, if IRR of incremental cash flow is less than, if IRR of incremental cash flow is less than cost of capital, is less than cost of capital, then select, then select project A, then select project A. Next बच्चों देखिए हमको पढ़ना है, नेक्स्ट बच्चों हमको पढ़ना है लाइफ डिस्पैरिटी। लाइफ डिस्पैरिटी पर इसको मैं ओरली बड़े बताने की कोशिश करूंगा। अगर बाई चांस आपको बड़े ओरली नहीं समझ में आता है मुझे बता दीजिए, मैं कल इसके सम करके बताऊंगा बेटा, सम करके बताऊंगा। अब बच्चों देखिए नेक्स्ट बेटा हमको पढ़ना है लाइफ डिस्पैरिटी। नाम में लिखा है लाइफ डिस्पैरिटी। ये तकलीफ कब आते जब दोनों का लाइफ अलग हो बेटा। एक का लाइफ है दो साल, एक का लाइफ है चार साल, एक का लाइफ है। साइज डिस्पैरिटी में इनिशियल इन्वेस्टमेंट अलग अलग था, लाइफ डिस्पैरिटी में दोनों का लाइफ अलग है। एक प्रोजेक्ट दो साल का है, एक प्रोजेक्ट चार साल का है, कैसे कंपेयर करेंगे? तो बच्चों देखो अब सॉल्यूशन क्या है। In case of life disparity, in case of, इसे हम क्या बोलते हैं बच्चों देखो, इन केस ऑफ लाइफ बेटा डिस्पैरिटी हम बच्चों ओके हमें बच्चों यूज करना पड़ेगा, इन केस ऑफ बच्चों देखो, देखो लाइफ डिस्पैरिटी हमें यूज करना पड़ेगा जो मेथड है उसका बच्चों नाम होता है ईएबी। क्या बच्चों होता है ईएबी, इक्विलाइज। एक मिनट मुझे लॉन्ग फॉर्म देखना है, सॉरी क्योंकि बेटा ये भी मैं, मैं भी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, उसका लॉन्ग फॉर्म नहीं पता। एक बार देखते हैं क्या देखो बच्चों, इक्विवेलेंट एन्यूटी, मतलब क्या बोलते हैं इसका लॉन्ग फॉर्म कहाँ पे गया रे, इक्विवेलेंट क्या है इसका, ईएबी का लॉन्ग फॉर्म क्या है, ओके हाँ, equivalent annual annuity, equivalent annual annuity से हमें यूज करना पड़ा। अब इसका मतलब बता रहा हूँ क्या होता है। ओके लॉन्ग फॉर्म छोड़ दो, लॉन्ग फॉर्म छोड़ दो। ओके अब इसका मतलब बता रहा हूँ, सुनो, अब ध्यान दीजिए ये मेथड क्या होती है, प्लीज सुना अच्छे से बेटा जी। अब देखो नालायक, आ, रिया जी साइज डिस्पैरिटी का एक क्वेश्चन बेटा करवाने की जरूरत।
Shivani ji thank you thank you thank you thank you. अरे गायब नहीं लाइक एक्चुअल कैमरे की बैटरी खत्म हो गई थी तो बैटरी कैमरे की बैटरी चेंज करा था। ओके, कैमरे की बैटरी बेटा लो हो गई थी। चलो बेटा जी, अब बच्चों देखो, यस इक्विवेलेंट, अरे छोड़ दो ना, लोड क्यों लेते बेटा जी, तुम कंसेप्ट रहना लायक। अब बच्चों क्वेश्चन देखिए बेटा, क्वेश्चन देखिए बच्चों, देखिए अभी यहाँ पे देखो पी और क्यू बच्चों दो बड़ा प्रोजेक्ट है। मेरा वो क्या बता रहा था, पी और क्यू दो बेटा प्रोजेक्ट है, पी और क्यू दो प्रोजेक्ट है, दोनों का इन्वेस्टमेंट सेम है, पांच लाख पांच लाख। इन्वेस्टमेंट सेम मतलब क्या है, साइज डिस्पैरिटी नहीं है। पहले का लाइफ सिर्फ एक साल का है और सेकंड का बच्चों लाइफ है तीन साल है। पहले का बच्चों लाइफ है एक साल का है, सेकंड लाइफ बच्चों तीन साल का है। जब लाइफ होगा अलग अलग आपको यूज करना पड़ेगा, तो इस तकलीफ को हम क्या बोलते हैं, लाइफ डिस्पैरिटी। दोनों का लाइफ बेटा अलग जैसे बोलते हैं लाइफ डिस्पैरिटी बोलते हैं। अब इस तकलीफ को कैसे मिटाया जाए, जब भी समाता बच्चों लाइफ डिस्पैरिटी का हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले दोनों प्रोजेक्ट का एनपीवी निकालो। क्या आपका एनपीवी निकाला था बच्चा लोग? अरे सर निकाला था सर, कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है सर जी। बोले प्रोजेक्ट पी का एनपीवी, बोले एनपीवी कैसे निकालेंगे, सब पांच कॉलम बनाओ, क्या year, cash particular, cash flow, discounting factor, discounting cash flow. सबसे पहले क्या होगा, ईयर जीरो में कैश फ्लो कितना आ रहा है बच्चों, पांच लाख, डिस्काउंटिंग फैक्टर एक लाख, तो डिस्काउंटिंग कैश फ्लो पांच लाख निगेटिव, पता ना आपको सबको। फिर ईयर वन के एंड में कैश फ्लो कितना आ रहा है, साढ़े सात लाख इनफ्लो है, डिस्काउंटिंग फैक्टर बारह परसेंट से एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर लिखो, उससे आपको मिलेगा डिस्काउंटेड कैश फ्लो मिलेगा, और इससे हम क्या करेंगे, एनपीवी निकालेंगे। हमने पी का एनपीवी निकाला, फिर क्यू का एनपीवी निकालेंगे। क्यू का एनपीवी निकालने के लिए अगेन बनाएंगे हम लोग पांच कॉलम। आई होप आप सबको एनपीवी निकालना आता है। एनपीवी कैलकुलेशन में करके नहीं बताऊंगा, आपको आता है। एनपीवी के लिए हम बनाएंगे पांच column, year, particular, cash flow, discounting factor and discounting cash flow. Okay बेटा जी, उससे हमने प्रोजेक्ट बी का भी, क्यू का भी एनपीवी निकाला, पी का निकाला एनपीवी, क्यू का निकाला एनपीवी। तो बच्चों देखो, हमने चेक किया एनपीवी के अनुसार, एनपीवी के अनुसार प्रोजेक्ट क्यू बढ़िया आ रहा था, पर आईआरआर के अनुसार प्रोजेक्ट पी बढ़िया आ रहा था। इसका मतलब यहां पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। भाई साहब कॉन्फ्लिक्ट क्यों हो रहा है? बिकॉज देयर इज कॉन्फ्लिक्ट क्यों हो रहा है? Because there is life disparity. तो क्या करना पड़ेगा? अरे साहब सिंपल है, कॉन्फ्लिक्ट क्यों नहीं होगा सर? अगर सब एनपीवी कंपेयर करोगे, सर ये एनपीवी एक साल का है और सर ये एनपीवी तीन साल का है। अरे साहब एक एनपीवी एक साल का है और साहब एक एनपीवी तीन साल का है, कैसे कंपेयर कर पाओगे सर? एक साल के एनपीवी को तीन साल के एनपीवी कंपेयर कर नहीं सकते। इसके लिए हमें यूज करना पड़ेगा एनुअलाइज मेथड। क्या करें बच्चों? Annualise method. अब एनुअलाइज मेथड में क्या होता है बच्चों, देखिए बच्चों एनुअलाइज मेथड में क्या होता है बच्चा लोग, देखिए यहां पे क्या करेंगे, एक बच्चों है एक साल का और एक कितना बच्चों तीन साल का, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों भी हमें एनुअलाइज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। दोनों को बच्चों हमें एनुअलाइज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे, प्लीज ध्यान सुनना। एनुअलाइज में कन्वर्ट करने का मतलब क्या होता है? ओके, इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा ईएबी। ओके, मतलब बच्चों देखो हमें दोनों को एनुअलाइज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब एक साल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब देखिए कैसे करते हैं, सिंपल भाषा में बोलूं, प्लीज सुना भी जो बता जा रहा हूं। ये बेटा एनपीवी कब का है? एक साल का है, मतलब ये एनपीवी एक साल बाद का बोल सकते हैं, एक साल के एनपीवी। इसको मैं स्टार्टिंग में कन्वर्ट, इसमें करूंगा बच्चों, स्टार्टिंग में कन्वर्ट करूंगा, स्टार्टिंग में कन्वर्ट करूंगा, जिसको मुझे करना पड़ेगा स्टार्टिंग में कन्वर्ट। ये एक साल बाद का वैल्यू बेटा जी, राइट ना, इसको मुझे स्टार्टिंग में बेटा कन्वर्ट करना है। ओके, ये एनपीवी बेटा एक साल के एनपीवी स्टार्टिंग में कन्वर्ट करने के लिए सिंपली क्या करेंगे, इसको डिवाइड करो एक साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर से, इसको डिवाइड करो एक साल के डिस्काउंट फैक्टर। कौन बताएगा मुझे बारह परसेंट से, कौन बताएगा मुझे बारह परसेंट से फर्स्ट ईयर का डिस्काउंट फैक्टर कितना, बता बच्चा लोग, बारह परसेंट से फर्स्ट ईयर का डिस्काउंट फैक्टर कितना, बता बच्चा लोग, करो वन डिवाइडेड बाय वन पॉइंट ट्वेल्व करो, बोलो कितना आ रहा बच्चा लोग, बताओ बारह परसेंट से फर्स्ट ईयर का डिस्काउंटिंग फैक्टर कितना आ रहा है, करो करो कितना आ रहा है? बारह परसेंट से फर्स्ट ईयर का डिस्काउंट फैक्टर कितना आ रहा है बताओ। One divide by one plus I, बोलो बोल नालायक बोलो जल्दी बताओ कितना आ रहा है। बारह परसेंट से फर्स्ट ईयर का डिस्काउंटिंग फैक्टर कितना आएगा? वेरी गुड मेरे बच्चे, बच्चे बोले सब point eight nine two eight, point eight nine two eight. ये बच्चों एक साल का एनपीवी था, इसको सिंपली एक साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर से डिवाइड करो। चलो बच्चे काम करो, एक साल का बेटा एनपीवी था कितना, वन लाख सिक्सटी, कैलसी निकाल बेटा, कैलसी पे टाइप करो sixteen lakh ninety six thousand four hundred, sixteen lakh ninety seven four hundred, इसको डिवाइड करो discounting factor of first year. Divide करो बेटा जी, sixteen lakh ninety seven four hundred को आप डिवाइड करो उस डिस्काउंटिंग फैक्टर से, करो बच्चा लोग पॉइंट एट नाइन टू एट से डिवाइड करो, sixteen lakh ninety seven four hundred divided by point eight nine two eight करके बताओ कितना आ रहा बताओ। क्या आपका आंसर नाइनटीन लाख समथिंग आ रहा है क्या? आपका बेटा स्क्रीन पे नाइनटीन लाख एटी नाइन समथिंग आ रहा है क्या? चलो नाइनटीन लाख एटी नाइन, इसको राउंड ऑफ में नाइनटीन लाख करूँ चलेगा क्या? वही दिख रहा है क्या? नाइनटीन लाख दिख रहा है क्या? ओके, अब कैलकुलेशन बंद। अब बता बच्चों प्रोजेक्ट बी का एनपीवी कितना है? प्रोजेक्ट बच्चों, सॉरी प्रोजेक्ट बच्चों क्यू का एनपीवी कितना बच्चों? Thirty three lakh sixty two thousand eight hundred. Project Q का एनपीवी, ये एनपीवी कितने साल का है? तीन साल का है। मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा इनिशियली, तो क्या करेंगे? हमने पिछले समय क्या किया था, पी बेटा एक साल का था तो डिवाइड क्या था एक साल के डिस्काउंट फैक्टर से। ये कितने साल का बच्चों? तीन साल का है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, थर्ड ईयर के नहीं तीन साल के डिस्काउंट फैक्टर। तीन साल मतलब first year plus second year plus third discount factor, first year plus second year. आप बताओ मुझे डिस्काउंटिंग फैक्टर किसका चाहिए? फर्स्ट का चाहिए, सेकंड का चाहिए, थर्ड का चाहिए, या तीनों का मिला के? सर तीनों का मिला के हमें क्यूमुलेटिव चाहिए। हमें क्या चाहिए? क्यूमुलेटिव। अब नालायक क्यूमुलेटिव कैसे करेंगे? अब नालायक क्यूमुलेटिव कैसे करेंगे? पता है one divided by one point twelve, one divided by one point twelve, याद है क्या? Equal to M plus, equal to M plus, equal to M plus, तीन बार प्रेस करो और मेमोरी रिकॉल कितना आ रहा है? Two point four zero वन एट आ रहा है क्या? ये हमने किसका निकाला फैक्टर? तीन साल का। <clears throat> अब क्या करेंगे, जो भी एनपीवी आ रहा है, जो भी एनपीवी आ रहा है उसको तीन साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर से डिवाइड करो बच्चों, करो बच्चों करो। जो भी एनपीवी आ रहा है thirty three sixty two eight hundred उसको डिवाइड कीजिए तीन साल के डिस्काउंट फैक्टर से। मॉड्यूल का सॉल्यूशन मत देके, बहुत ही गंदे में किया बड़ा सॉल्यूशन, मैं जो तरीका बता उसको बड़ा फॉलो कीजिए। कितना बता बच्चा लोग, क्या आपका आंसर फोर्टीन लाख आ रहा है आंसर? तो नियरली बेटा मैच हो रहा है, थोड़ा सा पॉइंट का फर्क चलेगा। आप उन्हें पॉइंट के बाद चार नंबर ले, उन्हें पॉइंट के बाद तीन नंबर ले बेटा, कोई दिक्कत नहीं बेटा जी। फोर्टीन लाख बोलो या thirteen lakh ninety eight thousand nine hundred, nearly चलेगा, उतना हजार का फर्क चलेगा। <coughs> नियरली बेटा सबका आ रहा है, फोर्टीन लाख आ रहा है सबका बेटा आंसर। आपको समझा हमने क्या किया, प्लीज सुनना। यहाँ पे दोनों बच्चों प्रोजेक्ट का लाइफ बेटा अलग था। अगर दोनों का बच्चों लाइफ बेटा अलग है, इसे हम बोलते हैं साइज डिस्पैरिटी। दोनों का बच्चों लाइफ बेटा क्या अगर अलग आता है, इसे हम बोलते हैं साइज डिस्पैरिटी। इनके साथ साइज डिस्पैरिटी हमें दोनों को एक लेवल पे लाना पड़ेगा। एक था एक साल का और एक था तीन साल का, हमें दोनों को एक लेवल पे लेके आना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, जो पहला जो प्रोजेक्ट बेटा एक साल का था उसका एनपीवी निकाला, पहले का एनपीवी निकाला और उसको डिवाइड किया डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑफ वन ईयर। दूसरा बच्चों कौन था, तीन साल का बच्चा एनपीवी था, इसको हमने कन्वर्ट किसमें किया, डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑफ तीन साल से डिवाइड बच्चों किया। इससे हमने क्या मिला, इक्विवेलेंट अमाउंट मिला। तीनों को बेटा जब हमने एक ही लेवल पे लाया, हमको पता चला, जब हमें एक लेवल पे लाया हमें पता चला पी का एनपीवी और क्यू के एनपीवी में पी का एनपीवी क्या है, ज्यादा है, तो पी को हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। सॉरी सॉरी बेटा, कुछ मैंने गलत बोला होगा, रियली सॉरी बेटा जी। अगर बच्चे यहाँ पे बच्चों लाइफ बेटा डिस्पैरिटी है, तो इन केस ऑफ लाइफ डिस्पैरिटी दोनों का लाइफ बेटा अलग अलग है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों को एक लेवल पे लेके आना पड़ेगा। एक लेवल पे लाने के लिए हमें उनके डिस्काउंटिंग फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा, उससे जो अमाउंट मिलेगा उसे हम बोलते हैं equivalent annualise value, equivalent annualise value, और वो जिसका भी ज्यादा होगा उसे हम सिलेक्ट करेंगे। क्या ये समझा क्या? अगर बेटा आपको ये समझा नहीं होगा बेटा जी, अगर आपको ई ए बी का पॉइंट नहीं समझा होगा, टेंशन मत लो बच्चों, मैं कल प्रॉपर थोड़ा सा लिख के बताता हूँ, प्रॉपर अच्छे से बता लिख के बताता हूँ। और ये सब एग्जाम में आ सकते हैं क्या? अब एक काम करो, अब इसकी थ्योरी लिख के लो बेटा, थ्योरी लिख के लो, लिखो लिखो इन केस ऑफ, चलो हेडिंग दो बच्चों लाइफ डिस्पैरिटी, हेडिंग बच्चों दो लाइफ डिस्पैरिटी, बच्चों हेडिंग दो बच्चों लाइफ डिस्पैरिटी, हेडिंग दो, हेडिंग दो लाइफ डिस्पैरिटी, लाइफ डिस्पैरिटी।
बेटा क्यूमुलेटिव क्यू क्या बेटा मैं सब बता रहा हूँ बेटा जी, मैं कल बताऊंगा, क्योंकि अभी एक्चुअल मेरे पास पेन नहीं है तो मैं सारी बातें प्रॉपर लिख के नहीं बता पा रहा हूँ, वो सब डायग्राम से मुझे बताना पड़ेगा। डोंट वरी, मैं कल आपको अच्छे से बताऊंगा। रियली सॉरी बेटा, आज वो क्या पेन नहीं चला इसलिए मैं पूरा मतलब बता नहीं पा रहा हूँ आपको मैं, इसलिए जितना मैं ओरली बता पा रहा हूँ उतना कोशिश कर रहा हूँ मैं। बच्चों हेडिंग दीजिए बेटा जी, बच्चों हेडिंग दीजिए लाइफ डिस्पैरिटी। बच्चों हेडिंग दीजिए बेटा जी लाइफ डिस्पैरिटी। बच्चों हेडिंग दीजिए life disparity. Give heading as a life disparity, life disparity. Okay, अब ये जो लाइफ डिस्पैरिटी बेटा जी, ये जो लाइफ डिस्पैरिटी है राइट ना, ओके, हेडिंग दिया बच्चों लाइफ डिस्पैरिटी का। ओके, अब एक काम करो, नीचे लिखो life disparity arises, life disparity arises, life disparity arises, life disparity arises when, life disparity arises when, life disparity arises when. Yes Shivani ji पक्का एक्शन करूंगा बेटा, लेकिन आज का थोड़ा सा पेन का इशू बेटा, इसके लिए मैं कुछ नहीं कर पा रहा बेटा, आई एम हेल्पलेस, तो पक्का एक्शन करूंगा बेटा, पक्का डेफिनेटली करूंगा। लिखो बेटा जी, life disparity arises, life disparity arises when, life disparity arises when, when life of two project is different, when life of two project is different, when life of two project different, उसमें लिखो सॉल्यूशन, उसका सॉल्यूशन क्या होगा? To solve this problem, to solve this problem use, to solve this problem use, use equivalent annual annuity approach. To solve this problem use equivalent annual annuity approach. Use equivalent annual annuity approach. Use equivalent annual annuity approach. इसको यूज करना बेटा जी अपने को। ओके, एकदम चिल मार के बच्चा लोग, एकदम चिल मार के बच्चा लोग, यस यस यस। चलिए, तो सब नालायक इससे कंफर्टेबल है। ओके, तो बच्चों अभी आज मैं यहीं पे रुकता हूँ, क्योंकि बेटा आगे का बेटा कैलकुलेशन बेटा जी बिना पेन के बता नहीं पाऊंगा, बिना बेटा पेन के आगे बच्चों कैलकुलेशन बता नहीं पाऊंगा, तो रियली बेटा सॉरी, मैं आगे के बेटा पार्ट बच्चा लोग मैं कल बताता हूँ। चलिए सब रेडी क्या नालायक बेटा मुझे बताइए, मुझे बताइए, आ, कल हम लोगों ने डिस्पैरिटी के तीन टाइप पढ़े थे। चलो फटा बताओ कितने डिस्पैरिटी होते हैं? तीन। कौन से होते हैं? Time disparity, साइज डिस्पैरिटी और क्या होता है? लाइफ डिस्पैरिटी। याद आ रहा है क्या? पक्का? टाइम डिस्पैरिटी क्या होता है बोलो फटाफट, सब बच्चे बोलेंगे टाइम डिस्पैरिटी क्या होता है। भाई साहब टाइम डिस्पैरिटी में इनिशियल इन्वेस्टमेंट सेम होता है, लाइफ भी सेम होता है, बट कैश फ्लो का पैटर्न अलग होता है। कभी कभार क्या होता है, किसी प्रोजेक्ट में स्टार्टिंग में कैश फ्लो कम है और बाद में ज्यादा होगा, किसी में क्या स्टार्टिंग में ज्यादा होगा और बाद में क्या कम होगा, उसे बोलते हैं टाइम डिस्पैरिटी। अब कौन बताएगा मेरे को टाइम डिस्पैरिटी का सॉल्यूशन क्या है? नोटबुक देखे बिना, नोटबुक देखे बिना आप कमेंट करेंगे, मैं चेक करूंगा। यस मैथिली जी, पूरा का पूरा रिवाइज नोटबुक बना रहा हूं। <coughs> रक्षा जी फर्स्ट क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% और रीइन्वेस्टमेंट रेट 14%, because वो क्वेश्चन में बोला था, वो बेटा मॉडल में लिया था उन्होंने। हम ऐसे मेंशन करेंगे एग्जाम में, ऐसे मेंशन करेंगे, क्योंकि बेटा जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो टाइम डिस्पैरिटी के सम था बेटा, और टाइम डिस्पैरिटी के सम में हम क्या यूज करते हैं, मॉडिफाइड एनपीवी और मॉडिफाइड आईआरआर। और जब भी समझता मॉडिफाइड एनपीवी और मॉडिफाइड आईआरआर, हमें लेना पड़ेगा डिफरेंट री इन्वेस्टमेंट रेट, वो क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा, याद रखिए। <coughs> वेरी गुड, वेरी गुड। तो in case of time disparity do not believe on NPV and IRR, always believe on modified NPV and modified IRR. उसके हिसाब से जो भी मेथड अच्छी होगी, जो भी प्रोडक्ट अच्छा होगा, उसका हम सिलेक्ट करेंगे। वेरी गुड मेरे बच्चे, very good, I am really proud of you, very good. सब बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, मतलब आप सबने revision किया है, वेरी गुड। फिर बेटा मुझे होता नेक्स्ट बेटा कौन था अपना जी, कौन था? साइज डिस्पैरिटी। और इस साइज डिस्पैरिटी में क्या होता है, दो प्रोजेक्ट का साइज मतलब इनिशियल इन्वेस्टमेंट अलग है, दो बच्चों प्रोजेक्ट का बेटा जी साइज मतलब इनिशियल इन्वेस्टमेंट अलग है। कौन बताएगा अगर ऐसा साइज डिस्पैरिटी है तो सॉल्यूशन क्या है, क्या कर सकते हैं? इनके सब size disparity what can be done. Notebook देखे बिना बताना बेटा जी आपको। इनके सब साइज डिस्पैरिटी क्या करेंगे। Very good, very good. Yes Maithili ji, अगर आप पेपर के एक दिन पहले जो बूस्टर ले रहा इतना भी करोगे, trust me, trust me, trust me, मैंने बूस्टर में इतनी थ्योरी में कर ले रहा बेटा, इसके बाद एग्जाम में कोई थ्योरी नहीं की मेरी गारंटी बेटा एग्जाम में। बस ये थ्योरी करके जाओ, थ्योरी के मार्क्स आउट ऑफ मिल सकते हैं, मैं इतना बोल रहा हूं मैं आपको। Yes, in case of size disparity हम लोग यूज बेटा क्या करेंगे, हम लोग इंक्रीमेंटल अप्रोच। क्या यूज करेंगे हम लोग? इंक्रीमेंटल अप्रोच। याद आ रहा है कि इंक्रीमेंटल में दो प्रोजेक्ट है, दोनों के आउटफ्लो का डिफरेंस लेंगे, दोनों के इनफ्लो का डिफरेंस लेंगे। आउटफ्लो का डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंशियल आउटफ्लो। इनफ्लो का डिफरेंस क्या है? डिफरेंशियल इनफ्लो। और उसका क्या निकालेंगे? आईआरआर निकालेंगे।
वो जो डिफरेंशियल का आईआरआर आ रहा है, वो डिफरेंशियल का जो आईआरआर आ रहा है, अगर वो हमारे कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा है, इफ डिफरेंशियल का आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज्यादा है, तो हम सिलेक्ट किसे करेंगे? प्रोजेक्ट बी को सिलेक्ट करेंगे। और डिफरेंशियल का आईआरआर अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम आ रहा है तो हम सिलेक्ट कैसे करेंगे? प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करेंगे। आई होप कल आपने ये सब रिवाइज किया होगा। यस राज मेरे भाई, वही रिवाइज करा रहा, पूरा रिवाइज वही रिवाइज कर रहा हूं। <coughs> वेरी गुड। अब बच्चा आगे बढ़ते, बच्चा हम लोग आगे बढ़ते। लास्ट में कौन था भाई साहब? लास्ट में कौन था? टाइम डिस्पैरिटी हो गया, साइज डिस्पैरिटी हो गया, फिर कौन है? लाइफ डिस्पैरिटी। कल इसमें थोड़ी सी तकलीफ थी बेटा अपने को। चलो लाइफ डिस्पैरिटी कब होता है? अरे भाई साहब लाइफ डिस्पैरिटी तब होता है जब दोनों प्रोजेक्ट का लाइफ ही चलोगो। एक का लाइफ है तीन साल, एक का लाइफ है पांच साल, एक का लाइफ है एक साल, एक का लाइफ है छह साल, तो यूज क्या करेंगे? लाइफ डिस्पैरिटी। और भाइयों in case of life disparity, in case of life disparity हम लोग क्या यूज करेंगे? बोलो बोलो बोलो। In case of life disparity हम लोग बेटा जी क्या यूज करेंगे? In case of life disparity हम लोग यूज करेंगे एन्युलाइज मेथड। याद आ रहा है क्या? ओके, कल इसमें आप लोगों को तकलीफ थी बेटा जी, ईएबी या फिर इक्विटी एनुअल एन्युटी अप्रोच, ये जो भी था। अब बताए कल जो मैंने बताया था कितने लोगों को उसमें तकलीफ थी बताइए, कितने लोगों को उसमें तकलीफ थी? ईएबी मेथड में या इक्विवेलेंट एन्युटी अप्रोच जो बोलना है बोलो बेटा जी, ईएए बोलो या ईएबी बोलो, इसमें कितने लोगों को तकलीफ थी? वो पर कल का पर समझा है या रिपीट करूं? रिपीट करूं, बोलिए बोलिए फटाफट बताइए। तकलीफ थी? ओके ओके ओके, वापिस रिपीट करता, कोई तकलीफ की बात नहीं बेटा जी, मैं रिपीट करने जा रहा हूं। यस, <coughs> चलो एक काम करते, चलो एक काम करते हैं, एक सिंपल काम करते हैं। चलो बढ़िया, मॉडल का बड़ा सम लेते हैं, मॉडल का एक सम लेते हैं, एकदम आराम से चिल मार के देखो। यस बेटा जी रिपीट कर रहा, कोई तकलीफ की बात नहीं है। I am again going to repeat that part.
यस पायल जी पक्का बेटा वही प्रैक्टिकल से ले रहा हूँ, प्रैक्टिकल क्वेश्चन ले रहा हूँ बेटा जी, पक्का वही ले रहा हूँ बेटा। अब एक काम करेंगे नालायक, सब लोग एक काम करेंगे, ये मॉड्यूल के पेज 55 के ये क्वेश्चन देखिए, सिर्फ आप ये दो लाइन पढ़ो भाई साहब, ये दो लाइन पढ़ो, चलो पढ़ो, सिर्फ ये दो लाइन अच्छे से पढ़ लीजिए प्लीज, आगे बिल्कुल मत देखना, सिर्फ दो लाइन ध्यान से पढ़ो <laughs> प्लीज, ये दो लाइन एकदम अच्छे से पढ़िए। ओके, एकदम दो लाइन ध्यान से पढ़िए। अभी सुनो क्या बोला है। For example consider two project. अब बच्चों हम बात कर रहे दो प्रोजेक्ट की बात करें, सब में देख क्वेश्चन की बात, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा, <clears throat> एग्जाम में क्या करेंगे, दो प्रोजेक्ट देंगे, प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी, या project 1 project 2। First project का लाइफ 7 साल है, लाइफ कितना 7 साल है, उसका इनफ्लो मिल रहा है 7 साल तक और उसका एनपीवी 1 लाख है, अच्छी बात है। समटाइम एनपीवी निकालना होगा, समटाइम एनपीवी दिया होगा। सेकंड जो प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट बी, उसका लाइफ है 9 साल का और एनपीवी 1,20,000 है। और यहां पे दोनों बच्चों प्रोजेक्ट का कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब डिस्काउंटिंग रेट कितना है, 6% है। ओके पायल जी फ्रैंकली बोलो क्या, पायल जी फ्रैंकली बोलो क्या बेटा, एफएम और CMA के अमेंडमेंट ऐसे नहीं पता कि मैं उसको एक पेज पे डाल के दूंगा बेटा जी, ये कंसेप्ट बेस है बेटा। आप चैप्टर के फ्लो में एफएम और CMA के बेटा जो अमेंडमेंट है मैं 1 2 3 पेज में डाल नहीं सकता बेटा, उसको आपको चैप्टर के फ्लो में पढ़ना पड़ेगा, चैप्टर फ्लो में पढ़ना पड़ेगा। It's very hard to revise बेटा। मैं बोलूँ क्या, अगर मैं आपको एक पेज पर डाल के दूंगा, मैं आपको ये कंसेप्ट डाल के दूंगा, एक पेज पर डाल के दूंगा, आपको यही नहीं पता चले ये कंसेप्ट किस चैप्टर में यूज करना आपको, समझा क्या? तो अमेंडमेंट्स आप चैप्टर के फ्लो में करेंगे तो ही आपको जमेगा, ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी। चलो बेटा मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ, प्लीज अभी नो डिस्टर्बेंस, फोकस करेंगे। <clears throat> अब देखो बच्चों क्या बोलना चाहता, दो बच्चों प्रोजेक्ट है बेटा जी, प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी। प्रोजेक्ट ए का एनपीवी है 1 लाख, लाइफ दिया 7 साल। प्रोजेक्ट बी का बच्चों एनपीवी 1,20,000 और लाइफ दिया अपने को 9 साल का। और आपको एग्जाम में बोलेंगे which project should be selected, आपको एनपीवी मेथड से डिसीजन लेना है। As per NPV method, as per NPV method which project should be selected. चलो आप अपना दिमाग लगाओ, मुझे बताओ, आप बताओ बच्चा लोग, एनपीवी के हिसाब से आप बताइए, एनपीवी के हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट बढ़िया प्रोजेक्ट है? बताओ बच्चा लोग, एनपीवी के हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट बढ़िया project as per NPV, which is better project? बोलो। आप लोग बोलोगे सर, सर जिसका एनपीवी क्या है ज्यादा वो बड़ा प्रोजेक्ट बेटर है। सर ए का एनपीवी कितना है? एक लाख है। ए का एनपीवी कितना? अरे यार सॉरी, ए का एनपीवी कितना बच्चों? एक लाख है। बी का एनपीवी कितना? एक लाख बीस हजार है। तो आप बोलेंगे सर जी बी का एनपीवी ज्यादा है, सर जी बी का एनपीवी ज्यादा है, तो प्रोजेक्ट बी को आप सिलेक्ट करो, प्रोजेक्ट बी को आप सिलेक्ट करो। बट ऐसा नहीं चलेगा। इनके सब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट, अगर आपको एनपीवी से डिसीजन लेना है, एनपीवी से डायरेक्ट डिसीजन तब ले पाएंगे जब दोनों का लाइफ सेम है। बट इस क्वेश्चन में तकलीफ क्या है? एनपीवी से डिसीजन तो बच्चों लेने का है, बट तकलीफ क्या है बेटा जी, यहां पे दोनों का लाइफ अलग है। एक का लाइफ कितना है? सात लाख। एक का लाइफ कितना है? नौ लाख। ए बोलता है मेरा एनपीवी बहुत कम है, बी बोलता है मेरा एनपीवी ज्यादा। हम बी का बोलेंगे नालायक गधे, तेरा एनपीवी भले ज्यादा है बट तूने एनपीवी कमाया है नौ साल में। क्या हो रहा है? <coughs> बात समझना बेटा, ए का एनपीवी एक लाख है, ए का एनपीवी एक लाख है, ए ने एनपीवी कमाया सात साल में, और बी का एनपीवी एक लाख बीस हजार है और बी ने एनपीवी कमाए नौ साल में। Can you compare them? सात साल की कमाई और नौ साल की कमाई कंपेयर कर पाएंगे? चलो एक काम करते, छोटा एग्जाम्पल है, छोटा एग्जाम्पल लेते हैं बच्चों। बच्चों देखिए यार, आप ना दिन भर पढ़ाई करते हो यार, बहुत पढ़ाई कर रहे हो, इतने महीने से पढ़ाई कर रहे हो और पढ़ाई करके ना बहुत थक चुके, बोर हो चुके हो। आप सोचो चलो सर एक पार्ट टाइम जॉब करते हो, पार्ट टाइम जॉब करते हो। आपके पास ना दो जॉब का ऑप्शन है, आपके पास दो जॉब का ऑप्शन है। आप बताओ कौन सा जॉब सिलेक्ट करोगे? जॉब ए, जॉब ए में क्या है? जॉब ए में क्या है? आपको डेली दो घंटा काम करने का है। डेली दो घंटा काम करके आपको महीने को मिलेंगे आठ हजार। क्या बात है सर, पढ़ना बंद कमाना शुरू। जॉब बी में, जॉब बी में डेली बस तीन घंटा काम करना है और महीने के मिलेंगे नौ हजार। सब लालची लोग मुझे बताएंगे, सब लालची लोग मुझे बताएंगे कहां पे काम करेंगे। जॉब ए में दो घंटा करके काम, दिन के सॉरी दिन में दो घंटा काम करके महीने के आठ हजार मिल रहे, और जॉब बी में हर रोज तीन घंटा काम करके महीने के नौ हजार मिल रहे। तो बताओ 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 आप कहां पे जॉब करना चाहोगे? ए और बी सब लालची मुझे बताएंगे कहां पे काम करना प्रेफर करेंगे। बोलो बोलो लालची लोगों।
नालायक राज बोल रहा है कि प्रोजेक्ट बी ज्यादा पैसा मिल रहा है, पूर्वा बोलती है ए, ए में बोल रहे ए में, वैष्णवी बहुत ही लालची है बी बोल रही है, प्रियंका जी एकदम लालची है वो भी, और बाकी इतने अच्छे लोग हैं कि ए को काम करे कम दाम में, कम सैलरी में काम करेंगे। मुझे बताओ ये जो ए बोल रहे तुम नालायक हो क्या, गधे हो क्या नालायक? ए में पैसा कम मिल रहा है ना, अरे बी में पैसा ज्यादा है ना, ए में पैसा कम मिल रहा है भाई, बी में ज्यादा पैसा है, बी में काम करो ना। ए कुछ चाहिए तुम लोगों को, बोलो। ज्यादा अच्छी बात नहीं है, बोलो बोलो। वाई ए, वाई ए बोलो, वाई ए। मैं आपका कमेंट का आंसर करा वाई ए। काम कम है, लालची भी है और आलसी भी है, लालची भी और आलसी भी है। अबे कैसे होगा? हाँ सर देखो अभी देखना, सुनो बेटा, अपना दिमाग काम कैसे करता है, अपना दिमाग क्या सोचता है, दिमाग क्या सोचता है, बी में 9000 मिल रहे हैं, बट यार 9000 रुपए के लिए 3 घंटा काम करना पड़ रहा है। ए में भले 8000 मिल रहे बट 2 ही घंटा काम कर रहे हैं। तो अपना दिमाग क्या बोलेगा, समझना। कुछ लोग क्या बोलेंगे, जहां से अर्निंग ज्यादा मिलेगा वहां पे काम कर। कुछ लोग क्या बोलेंगे, जहां से अर्निंग ज्यादा मिलेगा वहां पे काम कर। बट हमारा दिमाग क्या बोलेगा, भाई ऐसा नहीं चलता है, अर्निंग तो चाहिए और आवर्स भी कम लगने चाहिए। तो जहां पे कम से कम आवर में, कम से कम आवर में ज्यादा अर्निंग मिलेगा, जहां पे कम से कम आवर में ज्यादा अर्निंग मिलेगा वहां पे काम करेंगे, जहां पे कम से कम आवर में ज्यादा अर्निंग मिलेगा वहां पे काम करेंगे। और ए में 2 घंटे में 8000 का अर्निंग है, 2 घंटे में 8000 का अर्निंग है, तो 1 घंटे में कितना, 4000। बी में 3 घंटे के पीछे 9000 का अर्निंग है, तो 1 घंटे के लिए कितना बच्चों, 3000। तो जहां पे एक एक घंटे के पीछे, जहां पे एक एक घंटे के पीछे ज्यादा पैसा मिलेगा, तो हम क्या देखेंगे, अर्निंग कंपेयर करेंगे या अर्निंग पर आवर। ए में अर्निंग पर आवर कितना है, 4000, और बी में अर्निंग पर आवर कितना है, 3000। तो आपने कंपेयर क्या किया, एक घंटे के पीछे यहां पे कितना मिल रहा है और एक घंटे के पीछे यहां पे कितना मिल रहा है। तो जहां पे एक घंटे के पीछे ज्यादा मिल रहा है वहां पे आप जॉब करना चाहेंगे। This is nothing but the इक्विवेलेंट एनुअलाइज मेथड, क्योंकि नालायक आपका दोनों का टाइम अलग था, तो आपने क्या कंपेयर किया, एक में दो घंटा काम करना था, एक में तीन घंटा, तो आपने दिमाग क्या लगाया, एक एक घंटे का निकाला कैलकुलेशन, एक घंटे के लिए यहां पे कितना मिलेगा और एक घंटे के लिए यहां पे कितना मिलेगा, जहां पे एक घंटे के लिए ज्यादा मिलेगा वहां पे हम काम करना चाहेंगे। समझा क्या भाई लोग? ज्यादा पढ़ने को मिलेगा। क्या क्या रीजन दे रहे रे, कहां से आते हो तुम लोग, कहां से आते हो रे, एकदम बहाने चाहिए ना तुम लोगों को। ओके चलो बेटा अब सुन नालायक, ये अगर आपको समझाऊंगा ना तो ये सेम फंडा यहां पे देखिए। अभी देखो बैक टू क्वेश्चन, हमने बोला था ए का एनपीवी एक लाख है, बी का एनपीवी एक लाख बीस हजार है। हमने सोचा एनपीवी के हिसाब से कौन सा बेस्ट है, बट तकलीफ क्या है, ए का एनपीवी कम है बट ए का लाइफ भी कम है, बी का एनपीवी ज्यादा है बट लाइफ भी ज्यादा है। समझा क्या? ए का सात साल में एक लाख का एनपीवी और बी का नौ साल में एक लाख बीस एनपीवी, दोनों का टाइम सेम है क्या? नहीं है। तो हम क्या निकालेंगे, एक एक साल में दोनों का कितना एनपीवी, हम क्या निकालेंगे, एक एक साल में दोनों का कितना एनपीवी। अरे झेपा क्या नालायक, एक एक साल में कितना दोनों का एनपीवी है, तो हमें निकालना क्या पड़ेगा, एनपीवी पर ईयर। तो एनपीवी पर ईयर जो होता है उसी को हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट एनुअलाइज अप्रोच। नाम में लिखा है एनुअलाइज, मतलब दोनों को एक एक साल में कन्वर्ट करेगा। इसका सात साल में इतना एनपीवी तो एक साल में कितना आएगा, इसका नौ साल में इतना एनपीवी तो एक साल में कितना आएगा। दोनों का एक एक साल का एनपीवी निकालेंगे और जिसका एनपीवी क्या होगा ज्यादा उसे करेंगे सिलेक्ट। सबसे पहले थीम समझी क्या, क्या कर रहे क्यों कर रहे, दोनों का ईयर अलग है, लाइफ अलग है, लाइफ डिस्पैरिटी। लाइफ डिस्पैरिटी में दोनों को कन्वर्ट करेंगे पर ईयर में। पर ईयर में कन्वर्ट करने के लिए क्या निकालेंगे, EAA, equivalent annualise approach use करेंगे। ये क्या बोलता है, ए का सात साल का एनपीवी नौ लाख है, सात साल का एनपीवी नौ लाख है, सॉरी सात साल का एनपीवी एक लाख है, एक साल का निकालो। कोई बच्चों से इतना सी बात है सर, एक काम करते ना सर, एक लाख डिवाइडेड बाय सात करते हैं। नालायक ऐसा नहीं होता है। ये एक लाख कौन था, प्रेजेंट वैल्यू, तो डायरेक्टली सात से डिवाइड करके नहीं चलेगा भाई साहब।
आपको सात साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर आपको एनपीवी पर ईयर निकालना ना, फर्स्ट प्रोजेक्ट का एनपीवी कितना है? एक लाख। वो जो एनपीवी ना बेटा, उस एनपीवी को अगर आपको निकालना है एनपीवी पर ईयर, तो एनपीवी को आपको डिवाइड करना पड़ेगा। एनपीवी पर ईयर के लिए आप सात से डिवाइड नहीं करेंगे, आप सात साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर डिवाइड करेंगे। एनपीवी पर ईयर के लिए do not divide by seven. हम डिवाइड कैसे करेंगे? सात साल के डिस्काउंट फैक्टर। मैंने क्या बोला? सातवें साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर या सात साल का? सात साल का मतलब क्यूमुलेटिव। चलो सब बच्चे बताएंगे मुझे, छह परसेंट का रेट है, छह परसेंट से सात साल का क्यूमुलेटिव कितना आएगा? छह परसेंट से सात साल का क्यूमुलेटिव कितना, कैसे करेंगे? वन निकालो कैलसी, one divided by one point zero six, one divided by one plus I, one divided by one point zero six cumulative equal to M plus सात बार प्रेस करो, एक दो तीन चार पांच छह सात, इक्वल टू एम प्लस सात बार, और करो मेमोरी रिकॉल कीजिए, कितना आ रहा है? Five point five eight two three आ रहा है क्या? आपको समझा हम क्या कर रहे हैं? एनपीवी पर ईयर करना था, एक का एनपीवी एक लाख था, एनपीवी पर ईयर के लिए एक लाख को सात से डिवाइड नहीं करेंगे, सात साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर डिवाइड करेंगे। तो एक लाख डिवाइडेड बाय five point five eight two three करो, बोलो कितना एनपीवी आएगा नालायक? एक लाख डिवाइडेड बाय five point five eight two three कितना आ रहा है? One lakh seventeen, sorry seventeen thousand nine one three. देखो वही आ रहा है क्या? Seventeen thousand nine one three. Model में बहुत ही गंदे वे से क्या उनका सॉल्यूशन मत देखो, अपने वे से करो सॉल्यूशन। Seventeen thousand nine one three आ रहा है क्या? Nine one three nine four चलेगा। अब प्रोजेक्ट बी का, अब बताओ नालायक, प्रोजेक्ट बी का एनपीवी कितना है? सर प्रोजेक्ट बी का सर एनपीवी एक लाख बीस हजार। ये एक लाख बीस हजार किसका एनपीए? नौ साल का। हमें निकालना है क्या है? एनपीवी पर ईयर। हम कंपेयर करेंगे इसका एनपीवी पर ईयर और इसका NPV per year. NPV per year के लिए एक लाख बीस हजार को नौ से डिवाइड करेंगे या नौ साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर से? नौ साल के डिस्काउंटिंग फैक्टर। क्या नौ साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालना आता है क्या? <coughs> करो one divided by one point zero six, one divided by one point zero six equal to M plus नौ बार करो। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ।
और मेमोरी रिकॉल कीजिए। कितना आ रहा है? 6.8016 आ रहा है क्या? मैंने किसको डिवाइड किया? एक लाख बीस हजार को नौ से डिवाइड किया या नौ साल के डिस्काउंटिंग से? नौ साल डिस्काउंटिंग से। अब करो बच्चा लोग, एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय 6.8016 कितना आएगा? 17,643 आ रहा है क्या? ये क्या निकाला? एनपीवी पर ईयर, इसका सात साल का दिया था, इसका नौ साल का दिया था, हमने निकाला एक साल का। इक्विवेलेंट एनुअलाइज अप्रोच, एनुअलाइज मतलब क्या है? पर ईयर में कन्वर्ट किया। इसका ईए, इसका पर ईयर कितना आ रहा है? 17914, इसका कितना आ रहा है? 17643। बोलो किसका पर ईयर का एनपीवी ज्यादा है? एक आ रहा है क्या? Therefore project A should be selected. तो भले ए का एनपीवी भले कम था बट एनपीवी पर ईयर ज्यादा है। सेम एज ऊपर का सैलरी का एग्जांपल, भले बी ए का सैलरी कम है बट पर आवर सैलरी ज्यादा है। अब सब लोगों को फील आ रहा है क्या क्या कर रहे हैं? तो कल जिन लोगों को वो डिवाइड क्यों किया, कैसे किया, ये थोड़ा कंफ्यूजन था, अभी समझ में आ रहा है क्या नालायक? मीनिंग समझा क्या? बोलो हाँ या ना, बोलो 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 बोलो, सबको समझा क्या? सबको ईए समझा क्या? ईए का मतलब क्या था? सिंपल भाषा में एनपीवी पर ईयर। कैसे करेंगे? जो भी एनपीवी दिया है उसको निकालो, discounting factor of that much year. सात साल के लिए सात साल के डिस्काउंट से डिवाइड, नौ के लिए नौ से डिवाइड करो, दैट्स इट। और जिसका इक्विवेलेंट अप्रोच या फिर एनपीवी पर ईयर ज्यादा होगा उसको हम लोग सिलेक्ट करेंगे। अब बताइए, कल जिनको भी कंफ्यूजन था अभी पूरा क्लियर हो गया? मैं बोला था ना भाई टेंशन लेने का नहीं, मैं हूं ना, घबराने का नहीं है। एकदम कंसेप्ट दिमाग में फिट करके दूंगा, एकदम फिट करके दूंगा इनसे दिमाग में। छिपा क्या? मजा है? अब एक काम करते हैं, कल का सम, कल लास्ट में सम लिया था, बहुत तकलीफ हुई थी, समझा नहीं था, हाँ कि नहीं? बहुत गुस्सा आ रहा था, क्यों नहीं समझ में आ रहा मेरे को, अभी समझ के लेता, अभी क्यों नहीं समझेगा? देखो देखो देखो, कल का सम देखते हैं, अभी समझेगा आपको। अगर फिर भी नहीं समझाना बेटा, मस्त कल से डाबर च्यवनप्राश खाने का, कुछ ऑप्शन नहीं बेटा। और मस्त पता है क्या, बादाम बेदाम खाना शुरू करने का। <coughs> चलिए अब ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन देखिए, एग्जाम्पल समझा ना अच्छे से, क्या बात है, क्या बात है।
मैंने इससे कल प्रॉमिस किया था बेटा, कल मैंने प्रॉमिस किया, कल क्या आता है ना, कल भी एग्जाम्पल दे सकता था, प्रॉब्लम बेटा क्या आता है क्या, ये एग्जाम्पल बोलूँ क्या बेटा, एग्जाम्पल बोलूँ क्या आपको, मैं हमेशा ये एग्जाम्पल है ना आ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जब बेटा मैं हमेशा कॉस्टिंग बड़ा पढ़ाता था, कॉस्टिंग मतलब अभी पढ़ाता कॉस्टिंग, बट ओल्ड सिलेबस को मैं CA को बड़ा पढ़ा पढ़ाता बड़ा कॉस्टिंग बेटा। जब मैंने कॉस्टिंग बड़ा पढ़ाता ना, तो कॉस्टिंग में चैप्टर बेटा हुआ कर लेबर चैप्टर हुआ करता, लेबर चैप्टर हुआ करता था, लेबर चैप्टर। और मुझे अभी भी याद है ना, लेबर चैप्टर में, लेबर चैप्टर में किसी ने बेटा कॉस्टिंग को भी पढ़ा होगा जिंदगी में, समझा क्या, तो लेबर में वहां पे डिसीजन मेकिंग के लिए वहां पे एक सम हुआ करता था, मिस्टर अमिताभ का सम होता था। तो वहां पे अमिताभ के सामने दो लेबर का ऑप्शन था, कौन सा लेबर चूज करना चाहिए। तो वहां पे बच्चों को समझाने के लिए एग्जाम्पल हमेशा देता था मैं एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल लकीली यहाँ पे काम में आ गया। मतलब कोई नॉलेज वेस्ट नहीं होता बेटा, कहाँ का नॉलेज कहाँ पे भी काम में आ सकता है। चलो बच्चा लोग, अब बच्चों देखिए ये पढ़िए क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे सब लोग, ये क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे सब लोग। पी और क्यू बेटा जी, पी और क्यू बेटा जी दो यहाँ पे प्रोजेक्ट है, पी और क्यू बेटा जी दो यहाँ पे प्रोजेक्ट है। पढ़ लो एक बार। प्रोजेक्ट पी का बेटा इन्वेस्टमेंट कितना बच्चों, पांच लाख है। एक ही साल का कैश फ्लो बेटा, इनफ्लो कितना, साढ़े सात लाख इनफ्लो है। प्रोजेक्ट क्यू का भी इन्वेस्टमेंट पांच लाख है और कैश फ्लो इतना है, तीन साल कैश फ्लो है। आपको डिसीजन लेना है विच इज बेटर प्रोजेक्ट. तो डिसीजन बच्चों लेने के लिए क्या करेंगे, एनपीवी निकालेंगे, जिसका एनपीवी क्या आता है ज्यादा। अब इसका एनपीवी निकालना पड़ेगा। अब एक काम करो नालायक, अब एक काम करो, मैं चाहता हूं कि सब बच्चे अभी एनपीवी कैलकुलेट करेंगे। करो करो, अभी आप मेरे सामने करो, एनपीवी निकालो। अब बेटा मेरे सामने एनपीवी निकालो। अब आप सब लोग मेरे सामने एनपीवी निकालेंगे।
चलो बेटा एनपीवी निकालो, फटाफट निकालो बच्चों एनपीवी। मैं चाहता हूँ कि आप एनपीवी निकालेंगे। रश क्या करे शिवानी जी, एनपीवी यहाँ पे अलग आ रहा है, मॉडल में अलग एनपीवी दिया बेटा। प्रोजेक्ट बेटा पी का बेटा एनपीवी निकालने के लिए देखो पहले बेटा ईयर क्या होगा, जीरो ईयर। कैश फ्लो कितना है, 5 लाख ना बेटा। डिस्काउंट फैक्टर 1 है क्या बेटा, और डिस्काउंटिंग कैश फ्लो 5 लाख निगेटिव। फिर बेटा प्रोजेक्ट बेटा 1 में, प्रोजेक्ट बेटा 1 में देखो फर्स्ट ईयर के एंड में बेटा कैश फ्लो कितना आ रहा है, 7.5 लाख। कैश फ्लो कितना, 7.5 लाख, 7.5 लाख। डिस्काउंटिंग फैक्टर बेटा एक साल के लिए कितना आ रहा है बच्चों देखो, 1 divided by 1.12, 1 divided by 1.12, 0.8928, 0.8928 करो मल्टीप्लाई, वो बाद में करेंगे शिवानी जी। क्या प्रोजेक्ट पी का एनपीवी, क्या प्रोजेक्ट बेटा पी का एनपीवी सबका सिक्सटीन लाख नाइन्टी सेवन फोर आ रहा है क्या सबका बच्चों? पी का एनपीवी इतना आ रहा है क्या? पी का एनपीवी सबका मैच हो रहा है क्या? सब लोग करो, सब लोग करो। और क्यू का एनपीवी निकालो, चलो निकालो क्यू का बच्चों एनपीवी निकालो। क्या सबका पी और क्यू का एनपीवी मैच होगा? थोड़ा सा फर्क चलेगा। पी और क्यू का एनपीवी आ रहा है क्या सबका? कितनों का पी और क्यू का एनपीवी मॉड्यूल से नियरली मैच हो रहा है? थोड़ा सा फर्क चलेगा। पी और क्यू का एनपीवी मॉड्यूल से नियरली मैच हो रहा है, मैच हो रहा है, आ रहा है एनपीवी बेटा जी। अब सुनो, एनपीवी के हिसाब से पी का कितना बच्चों एनपीवी है? 16 लाख। क्यू का कितना है? 33 लाख। एनपी के हिसाब से बढ़िया कौन है? क्यू। बट ऐसा हम नहीं करेंगे क्योंकि इस क्वेश्चन तकलीफ क्या है? लाइफ कितना बेटा? 1 ईयर है। क्यू का लाइफ कितना बेटा? 3 ईयर है। तो कैन यू डायरेक्टली कंपेयर? ना ना ना, तो कंपेयर कर नहीं सकते कि दोनों का लाइफ क्या है, अलग है। एक का एनपीवी 1 साल का है और एक का एनपीवी 3 साल का है। तो हमें कंपेयर करने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा? इक्विवेलेंट एनुअलाइज अप्रोच। मतलब क्या निकालना पड़ेगा? एनपीवी पर ईयर। क्या निकालना पड़ेगा बच्चा लोग? NPV per year. तो हम सबसे पहले ए का क्या निकालेंगे? NPV per year. How to find A का एनपीवी पर ईयर कैसे निकाले बच्चों?
ए का जो एनपीवी है, ए का जो एनपीए उसको डिवाइड करो discounting factor of 1 year. A का एनपीवी कितना है? 16,96,400, उसको डिवाइड करो डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑफ 1 ईयर। अरे 1 ईयर के लिए कितना आएगा नालायक? 12% से 1 डिवाइडेड बाय 1.12, 1 डिवाइडेड बाय 1 पॉइंट कितना आएगा? 0.8928। तो ये मैं क्या निकाल रहा हूं? NPV per year, NPV per year. Life disparity बेटा जी हम क्या करेंगे? एनपीवी पर ईयर निकालेंगे। करो बच्चा लोग सॉल्व। <coughs> 16,96,400 डिवाइडेड बाय क्या होगा? 0.8928, कितना आएगा बोलो? क्या नियरली 19 लाख आ रहा है क्या? क्या नियरली 19 लाख आ रहा है क्या? तो ए का एनपीवी पर ईयर 19 लाख आ रहा है क्या? अब बी का, अब बोलो भाई साहब बी का एनपीवी कितना आ रहा है? बी का बच्चों एनपीवी कितना आ रहा है? 33,62,800। मुझे निकालना है क्या है? एनपीवी पर ईयर के लिए क्या करेंगे? उसको डिवाइड करेंगे discounting factor of 3 year. Divide किससे करेंगे? Discounting factor of 3 year. रक्षा जी बेटा अगर एनपीवी नहीं मैच हो रहा है थोड़ा सा कैलकुलेशन एक बार आपस में चेक करो यार। मैं चाहता हूं आज रात को बेटा ग्रुप ऑन करता हूं, ग्रुप ऑन रखता हूं बेटा जी, एक बार कैलकुलेशन चेक करो बेटा जी, उस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। <coughs> तो बी क्यू का जो एनपीवी आ रहा है उसको हम डिवाइड करेंगे डिस्काउंटिंग फैक्टर 3 ईयर। करो करो, 1 divided by 1.12, 1 divided by 1.12 equal to M plus 3 bar press करो और मेमोरी रिकॉल करो। इक्वल टू एम प्लस 3 बार प्रेस करो और मेमोरी रिकॉल कीजिए बेटा जी। और बताओ एनपीवी पर ईयर कितना आ रहा है? ये एनपीवी पर ईयर, एनपीवी को डिवाइड करो डिस्काउंटिंग फैक्टर से, तो बोलो एनपीवी पर कितना आ रहा है बेटा जी? 14 लाख आ रहा है क्या? झेपा क्या? तो बच्चा लोग हमें कंपेयर क्या करना है? एनपीवी कंपेयर करना है या एनपीवी पर ईयर? एनपीवी निकाला, एनपीवी को निकाल डिवाइड किया डिस्काउंट फैक्टर ऑफ 1 ईयर से, एनपीवी को डिवाइड किया डिस्काउंट ऑफ 3 ईयर से, उससे क्या मिला? एनपीवी पर ईयर। इसी को हम क्या बोलते हैं? एआरआर बोलते हैं बेटा जी। तो बताओ किसका एआरआर ज्यादा है? पी का कितना है? 19 लाख, क्यू का 14 लाख। तो चूज हम किससे करेंगे? पी को। दैट्स इट। अभी समझा क्या? अब बोलो, अब बोलो क्या सबको एआरआर समझा क्या? तो जब भी बेटा जी एग्जाम में बोलेंगे फाइंड एआरआर, मॉड्यूल का फॉर्म मत देखो, सिंपल भाषा में एआरआर का मतलब क्या है? एनपीवी पर ईयर। एआरआर क्या होता है? एनपीवी पर। कैसे करेंगे? एनपीवी को डिवाइड करेंगे डिस्काउंटिंग फैक्टर। सम 3 साल का हुआ एनपीवी को डिवाइड करो डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑफ 3 ईयर। सम 5 साल का हुआ एनपीवी को डिवाइड करो डिस्काउंट फैक्टर ऑफ 5 साल, उससे एआरआर मिल सकता है। बोलो समझा क्या? अभी क्लियर है क्या? तो जिन नालायक लोगों को कल इसमें तकलीफ आ रही थी अभी समझ में आ रहा है क्या?
पहले दोनों का एनपीवी निकालो और then find NPV per year, then find NPV per year, that's it. हो गया, हो गया, हो गया। जिसका एनपीवी पर ज्यादा आ रहा है वो एकदम बढ़िया प्रोजेक्ट है। यस, अब आ रहा है कॉन्फिडेंस, एकदम मजे में, एकदम चिल मार के। अब पूरा क्लियर है, क्या बात है, क्या बात है, फुल खुश ना। अभी समझ अच्छा लगता है ना, समझ, समझ में आता है एकदम, ऐसा लगता है बहुत भारी, अभी एकदम जोश आता है एकदम ऐसे पढ़ने का, ऐसे एकदम सर ऐसे सौ दो सौ क्वेश्चन दो ना, मजा आ जाएगा। डोंट वरी, मैं कल सुबह ना बेटा, कल सुबह आपके ग्रुप पे इसे, आज मेरा प्रैक्टिकल खत्म हो जाएगा बेटा जी, मैं कल बेटा आप सब, आपके टेलीग्राम ग्रुप पे इसका प्रैक्टिकल का टास्क दूंगा मैं आपको कल, डोंट वरी। लेकिन स-, कल सुबह, क्योंकि मुझे सम बनाने पड़ेंगे बेटा, आज रात को बैठ के मैं पर-, प्रॉपर सारे सम बनाता हूँ, ऐसे नहीं कि सम घर से लेके आता हूँ मैं, सम बेटा बनाऊंगा, आप सॉल्व करो इसको आराम से, ग्रुप में डिस्कस करो। <coughs> ओके चलिए चलिए, एग्जाम्पल टू तुम लोग ट्राई करो, एग्जाम्पल टू तुम लोग अभी करो ना यार, एग्जाम्पल टू में क्यों टाइम वेस्ट करने का, एग्जाम्पल टू कर लो ना, उसमें क्या दिक्कत है, एग्जाम्पल टू कर लो यार आप लोग। अब ये फॉर्मूला गोली मारो, इस फॉर्मूला गोली मारो, अपन अपने में से करेंगे, ये देखने के फॉर्मूला, छपरी फॉर्मूला मॉडल का अपना सिंपल फॉर्मूला है। ई ए ए के लिए क्या करेंगे भाई साहब, एनपीवी पर ईयर निकालेंगे, एनपीवी को डिवाइड करो डिस्काउंटिंग फैक्टर, एकदम सिंपल तरीका मैंने बताया उसको फॉलो करने का। जिनको मांगता है चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट निकालो, जिनको मांगता है इसका स्क्रीनशॉट निकालो और नोटबुक में आराम से लिखो, बाद में इसका स्क्रीनशॉट निकालो। यार चैप्टर खत्म है, क्लास करने से बचा है तो प्रैक्टिकल खत्म हो जाएगा, चैप्टर का प्रैक्टिकल पूरा खत्म हो जाएगा बेटा जी। अरे भाई ये revision ही चल रहा है ना, और क्या कराऊंगा, revision ही चल रहा है बेटा। ये अमेंडमेंट बोलो, इसको बूस्टर बोलो, revision बोलो, आपको जो नाम देना देना भाई, इससे जो भी सब यही चल रहा है, इसी में चल रहा है, सब यही पे ले रहा हूँ। आ, किशन जी बेटा CA inter के बच्चे, आ, देख सकते, कोई दिक्कत नहीं, CA inter पे ऐसे क्वेश्चन आते हैं बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। बस क्या आते हैं CA inter में थोड़ा बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, इंटर में बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, तो CA inter के लिए बेटा अगर ये देखना तो देख सकते हो, पर ज़्यादा थ्योरी के लिए बेटा अपने को CA inter में इतनी थ्योरी नहीं आ रही बेटा। CA inter के बच्चे हो सकते साथ में एक काम करो, मेरा जो एफएम का मैराथन है बेटा, एफएम का मैराथन है उसको देख लो बेटा जी, जिसमें डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन भी कराया मैंने एफएम का मैराथन।
Mostly last to last item का देखा तो भी चलेगा, एफएम का मैराथन देख लो, अच्छा रहेगा आपके लिए। <coughs> हाँ शिवानी जी, कल से CMA शुरू करता हूँ, कल से CMA स्टार्ट, कब, कब से इंतजार कर रहे हैं ना CMA का, लेकिन कल संडे नहीं, कल सैटरडे, चलो कल लेते हैं CMA. और नालायक और एक चीज़, नालायक और एक चीज़ बेटा सुनो, यस चैप्टर आज कंप्लीट कर रहा हूँ बेटा, आज प्रैक्टिकल पूरा खत्म कर दूंगा, चैप्टर का बस लास्ट का कंसेप्ट बचा, प्रैक्टिकल खत्म हो जाएगा बेटा जी, पक्का, डोंट वरी। और हाँ नालायक और एक चीज़ है बेटा जी, कल से बच्चों देखिए आपके सेशन से पहले, आपके बड़े सेशन से पहले बेटा सी एस डबल टी के बच्चों का मैं एल आर का सेशन ले रहा हूँ। अगर आपके घर में कोई भी छोटा बच्चा होगा, छोटा बच्चा मतलब छोटा भाई छोटी बहन कोई भी, ठीक है ना, होगा जो डबल टी देने वाला होगा नवंबर में या फिर जनवरी में, अगर डबल टी देने वाला होगा उनको बोल दो बेटा जी मैं सी एस डबल टी का लॉजिकल रीजनिंग का जो पार्ट है कल से शाम को सवा छः से लेकर सवा सात में, सवा से सवा सात में मैं ट्वेंटी फाइव डेज में पूरा एल आर का सेशन लेने वाला हूँ, डबल टी एल आर सेशन लेने वाला हूँ। ओके, तो घर में कोई छोटा बच्चा होगा तो उनको बोल दीजिए। यस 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 बेटा CMA बूस्टर भी सेंड करूंगा मॉर्निंग में, कोई दिक्कत नहीं। कल बेटा मॉर्निंग में दो बेटा टास्क आएंगे, कल बेटा मॉर्निंग में एफएम का प्रैक्टिकल टास्क और CMA बूस्टर का दोनों का टास्क आएगा कल मॉर्निंग में। यस, दोनों टास्क आएंगे मॉर्निंग में आएंगे। चलो अभी मुझे पढ़ाने दो नालायक, बहुत बातें कर रहे हो तुम लोग, कितनी गप्पे। इसका भी फोटो निकालो और इसका भी फोटो निकालो, इसका भी फोटो निकालो। ओके चलो आगे बढ़ते, फोटो निकाला, स्क्रीनशॉट, डन डन डन। अब बच्चों यार अपने को ये प्रॉफिट एंड पीआई तो निकालना था। पीआई पता ना, पीआई क्या होता है? पीआई क्या होता है? Present value of inflow upon present value of outflow. और पीआई का और एक नाम क्या होता है? बेनिफिट कॉस्ट रेशियो। पता ना आपको पीआई? ये मैंने पढ़ाया था, पीआई पढ़ाया था मैंने। अब सुनना, अब इसी पीआई पे एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है कैपिटल रैशनिंग। कैपिटल रैशनिंग। अब हम पढ़ने वाले कंसेप्ट ऑफ कैपिटल रैशनिंग, जिस पे भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कैपिटल रैशनिंग। अब देखो बच्चों, <clears throat> कैपिटल रैशनिंग का मतलब क्या, व्हाट इज कैपिटल रैशनिंग? आपको याद होगा मैंने बताया था कैपिटल बजटिंग, मैंने आपको बताया था कैपिटल बजटिंग में डिसीजन के तीन टाइप होते हैं। There are three types of decision, there are three types of decision. One is called as accept और रिजेक्ट डिसीजन। सिंगल प्रोजेक्ट है, सिंपली बताओ एक्सेप्ट करें या रिजेक्ट करें।
सेकंड बच्चों होता है एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट। दो प्रोजेक्ट है कि इसको ले या उसको ले, उसे बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। और तीसरा था capital rationing decision. Capital rationing क्या होता है? Capital rationing is use when we have got limited budget. अगर हमारे पास बजट का शॉर्टेज है और हमारे पास मल्टीपल प्रोजेक्ट का ऑप्शन है, when projects are many and budget is limited, when projects are many and budget is limited, ऐसे केस में अपने हाथ में जो पैसा है उसे कैसे गुजारा किया जाए। सिंपल भाषा में बोलूंगा बेटा जी, अज्यूम करो पापा ने आपको दिए पांच हजार रुपए, पापा ने आपको दिए पांच हजार रुपए, बोला बेटा दिवाली की शॉपिंग करके आ, दिवाली की शॉपिंग करके आ। <clears throat> अब दिवाली की शॉपिंग करनी है, आपको ड्रेस लेने का है, फटाके लेने के आपको ड्रेस लेना बेटा, फटाके फायर क्रैकर आपको लेने का है, मेकअप का सामान लेने का है, ओके, कुछ पता है क्या, ज्वेलरी बिलरी जो भी लेने के बेटा जी अपने को वो लेना होगा, यस और नो। और साथ में पता है कुछ घर वालों के लिए मिठाई भी लेने की, जेब में पांच हजार रुपए, वो लेनी है अपने को चार पांच बातें, ड्रेस, मेकअप का सामान, घर वालों के लिए मिठाई, फटाके, इतना सब लेके आने का है। एसी फ्रिज नहीं आता मत लेना बेटा, ठीक है ना, नहीं तो जोश में कुछ लोग आते हैं अमेजॉन प्राइम से ले, ठीक है ना, उसमें नहीं कुछ नहीं मिलता बेटा। <clears throat> अब देखो <clears throat> पांच गुजारा करने का है। अब सोचते हो क्या करे क्या करे, पैसा पांच आ रहे हैं, बहुत चीज लेनी है, तो अब क्या करेंगे, रैंकिंग निकालेंगे। आपके दिल को लगता है कि ये लेना मस्त है, उसको सबसे पहले लो, उसके बाद सेकंड रैंक को लीजिए और उसमें जितना बजट में बैठेगा उसको लो। तो हम क्या करेंगे, एक एक आइटम लेंगे, आइटम लेते वक्त दो बात का ध्यान रखेंगे, उनका प्रायोरिटी का ध्यान रखेंगे और बजट का ध्यान रखेंगे। हमारे बजट में प्रायोरिटी के हिसाब से जो फिट बैठते होंगे वो आइटम लेंगे और जो फिट नहीं बैठते वो आइटम हम लोग रिजेक्ट करेंगे। क्या थोड़ा बहुत समझा क्या नालायक? अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन देके सारा फंडा समझेगा, एक क्वेश्चन देके सारा बेटा फंडा समझेगा। <coughs> बच्चों थ्योरी पॉइंट से बता रहा बच्चों, कैपिटल रैशनिंग के दो टाइप होते हैं। Two types of capital rationing. One is hard, बहुत हार्ड होता है, हार्ड या फिर एक्सटर्नल रैशनिंग, और सॉफ्ट मतलब इंटरनल। मतलब कभी-कभी कैपिटल रैशनिंग मतलब प्रोजेक्ट सिलेक्ट करने के लिए एक्सटर्नल पार्टी दबाव बनाते, जहाँ पे एक्सटर्नल पार्टी या मार्केट के इन्फ्लुएंस में आपको डिसीजन लेना पड़ता है, that is called as hard और एक्सटर्नल रैशनिंग।
क्या हो गया मेरे भाई लीलम एमी, क्या हो गया बेटा जी? आप बेटा गलत जगह पे बात करो बेटा जी। और CA का है ना मैराथन, आप मेरा चेक करो मेरे Instagram का Instagram का स्टोरी चेक करो बेटा, इंस्टा का हमारे पोस्ट चेक करो, आपको पता चलेगा इंस्टा का मेरा पोस्ट चेक करो। ओके एंड बेटा दिस चैनल एक्सक्लूसिवली फॉर बेटा CS और CMA. ओके, तो यहाँ बेटा मैं CA का डिस्कशन नहीं करता बेटा जी, रियली सॉरी। आप मेरा बेटा इंस्टा का बेटा स्टोरी चेक करो, इंस्टा का पोस्ट चेक करो, आपको पता चलेगा मैं CA के लाइव कब आ रहा बेटा, पता चलेगा आपको। <coughs> ओके चले बेटा जी, मैं आपको क्या बता रहा बच्चों, देखिए मैं आपको क्या बताता नालायक, मैं आपको क्या बता रहा बच्चों, देखो यस मैं आपको ये बता रहा था कि भाई साहब रैशनिंग के दो टाइप होते हैं। रैशनिंग मतलब अगर आपको कुछ सिलेक्शन करना है, इसको लो उसको मत लो, ये अगर आप एक्सटर्नल मतलब मार्केट फोर्सेस के दबाव में कर रहे हो। Hard rationing occurs when external forces, external factors force company to cut the expense. खर्चा कम करने के लिए एक्सटर्नल फोर्स हमारे पे दबाव बना रहे, जैसे हमारे क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स बाहर के लोग बोलते हैं भाई साहब खर्चे कम करो, बहुत खर्चे हो रहे। वो कौन है बेटा? एक्सटर्नल मतलब हार्ड रैशनिंग, बहुत हार्ड हो रहा है। सॉफ्ट मतलब अपने लोग वाट लगा रहे, अपने एम्प्लॉय, अपना ही मैनेजर बोलता है भाई खर्चे कितने हो रहे कम करो, घर वाले इस लोग चिल्ला रहे बेटा, उसे बोलते सॉफ्ट और इंटरेस्ट बोलते बेटा। नहीं समझा क्या बच्चा लोग पक्का? तो रैशनिंग के लिए बेटा जी अगर बाहर के लोग बेटा, अगर रैशनिंग के लिए बेटा जी अगर बाहर के लोग बेटा जी अगर आपको दबाव बना रहे तो वो कौन एक्सटर्नल या फिर हार्ड रैशनिंग है। और रैशनिंग के लिए बेटा अगर अपने ही लोग बेटा दबाव बना रहे तो वो कौन इंटरनल या फिर सॉफ्ट रैशनिंग है। बस इतना थ्योरिकल ध्यान में रखी है। There are two types of rationing. अब नालायक देखिए इसके ऊपर क्वेश्चन देके सारा पार्ट समझेगा। अब सब नालायक लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, चाहे समझे या फिर ना समझे, इस क्वेश्चन को एकदम ध्यान से पढ़ेंगे। और ऐसा क्वेश्चन एमसीक्यू में आ सकता है, पढ़ लो आराम से।
चलिए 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 चलिए, नालायक पढ़ लिया आपने। देखो क्या बोला अभी, देखो क्वेश्चन में क्या बोला, अभी ध्यान सुनना क्वेश्चन में क्या बोला है भाई साहब। क्वेश्चन में क्या बोला है, एक कंपनी के पास 3 लाख का बजट है, गरीब कंपनी है, 3 लाख का बजट है। कंपनी के पास 5 प्रोजेक्ट का ऑप्शन है। कितने? 5 प्रोजेक्ट। हमने बोला क्या फर्क पड़ता है, पांचों भी चलाओ बे, क्या फर्क पड़ता है। प्रोजेक्ट ए कितना मांग रहा है, 1,80,000। बी कितना मांग रहा है, 1,50,000। सी कितना मांग रहा है, 1,20,000। डी कितना मांग रहा है, 75,000। ई कितना मांग रहा है, 60,000 मांग रहा है। सब मिला के कितना मांग रहे, टोटल करके देखो भाई साहब, के कितना मांग रहे? Five lakh eighty five thousand. लेकिन हम गरीब लोग हैं, हमारे पास कितना पैसा है? तीन लाख। अब मुझे पांच में से एक प्रोजेक्ट सिलेक्ट नहीं करना है, I have to select multiple project. भाई साहब तीन लाख जेब में पड़ा है, तीन लाख में दो तीन प्रोजेक्ट तो कर ही लेंगे बेटा जी, हम दो तीन प्रोजेक्ट कर लेंगे। अब सवाल उठता है कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, प्रोजेक्ट ए बी करना चाहिए, ए सी करना चाहिए या बी डी करना चाहिए। तो क्वेश्चन में साथ ही साथ एनपीवी दिया है, क्या दिया? एनपीवी दिया। हमने बोला भाई जिसका एनपीवी ज्यादा उसको सिलेक्ट करेंगे, बट ना ना ना। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, नीचे और एक कमेंट दिया, assuming that project B and C are mutually exclusive. Please समझना, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब क्या है? आइदर ये लो या फिर वो लो। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में क्या आता है, दो में से एक लेना पड़ता है, बी और सी में से कोई भी एक लो। आप ऐसा कभी नहीं करोगे कि बी और सी दोनों के भी लिया, ए डी ई बाहर में गए, हमने बी और सी को लिया, ऐसे कभी नहीं चलेगा। अगर बी और सी एक्सक्लूसिव मतलब क्या है, ये दोनों में झगड़ा है, एक तो बी आएगा नहीं तो सी आएगा, दोनों कभी साथ में नहीं आएंगे बेटा जी। ओके, और बाकी सारे बड़े प्रोजेक्ट बड़े इंडिपेंडेंट है, उनके किसी झगड़ा भी नहीं है। ए बोलता है मेरे साथ सी रहा तो भी चलेगा, मेरे साथ डी रहा तो चलेगा, मेरे किसी झगड़ा नहीं, बट बी और सी का झगड़ा है, दोनों में से कोई तो एक ही चाहेगा। अब अपने को select the combination which will maximise the NPV, हमें ऐसा कॉम्बिनेशन चूज करना है जिससे एनपीवी क्या आएगा मैक्सिमम। बच्चे बोलेंगे सर जिसका एनपीवी ज्यादा है उसको सिलेक्ट करो, ना ना ना। सुनना, जब भी समाता है कैपिटल रैशनिंग का, कैपिटल रैशनिंग कैसे पहचानेंगे भाई साहब? मल्टीपल प्रोजेक्ट का ऑप्शन है बट पैसा कम है अपने पास। कितना पैसा लगने वाला था? Five lakh eighty five thousand. कितना पैसा अपने पास है? तीन लाख। When funds are in shortage, when funds are in shortage, that is called as capital rationing. When funds are in shortage, that is called as capital rationing. And in case of capital rationing, आपको रैंकिंग देना पड़ेगा और रैंकिंग के लिए always use profitability index. Ranking के लिए क्या यूज करेंगे? प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स यूज करेंगे। झेपा का नालायक, रैंकिंग के लिए क्या यूज करेंगे? प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स यूज करेंगे। बच्चों देखो, मैं प्रोजेक्ट ए की बात कर रहा हूं। प्रोजेक्ट ए का कॉस्ट दिए, अरे इनिशियल कॉस्ट का मतलब क्या? आउटफ्लो। इनिशियल कॉस्ट का मतलब क्या? आउटफ्लो दिए। ए का एनपीवी दिया, मुझे पीआई निकालना है। कौन बताएगा मेरे को पीआई का फॉर्मूला क्या है? बोलो भाई साहब पीआई का फॉर्मूला क्या है?
Present value of inflow upon outflow. तो पीआई के लिए कौन चाहिए? इनफ्लो और आउटफ्लो। पीआई के लिए कौन चाहिए? इनफ्लो और आउटफ्लो चाहिए। तो पीआई कौन है? Inflow upon outflow. पीआई कौन है? Inflow upon outflow. तो पीआई के लिए कौन मांगता है? इनफ्लो और आउटफ्लो मांगता है। यस और नो? इसमें से आउटफ्लो तो आपको पता है, अब इनफ्लो कैसे मिलेगा? अब प्लीज सुनना बच्चों, एनपीवी क्या होता है? Present value of inflow minus present value of outflow. ये पता है क्या? एनपीवी क्या आता है? Present value of inflow minus present value of outflow. Project A का एनपीवी पता है क्या? हाँ सर, ए का एनपीवी कितना है? 75,000। ए का आपको आउटफ्लो पता है क्या? हाँ सर, ए का आउटफ्लो कितना है? 1,80,000। उससे can you find the present value of inflow? अरे झेपा क्या नालायक, ए का एनपीवी दिया था, मैंने एनपीवी का फॉर्मूला यूज किया। एनपीवी क्या था? इनफ्लो माइनस आउटफ्लो। इसमें से एनपीवी पता है, आउटफ्लो पता है, एनपीवी पता है, आउटफ्लो पता है। Can you find the present value of inflow? Can you find inflow? Inflow निकाल पाएंगे बच्चा लोग? How to find inflow? 75,000 plus 1,80,000, 75,000 plus 1,80,000 कितना आएगा? 2,55,000। ये इनफ्लो आएगा भाई साहब। एनपीवी क्या है? Inflow minus outflow. आउटफ्लो यहां पे माइनस था, यहां पे प्लस करो तो एनपीवी में आउटफ्लो ऐड करो तो आपको मिलेगा इनफ्लो। अरे सबको झेपा क्या? ए का इनफ्लो कितना मिला? 2,55,000। देखो ना यहाँ पे उन्होंने लिखा ना, ये बड़ा इनफ्लो है बेटा अपना। बी का इनफ्लो कितना आएगा? ये इनफ्लो भाई साहब, बी का इनफ्लो 60,000 प्लस एक लाख पचास, दो दस आ रहा है क्या? आपको समझा मैंने क्या निकाला? क्वेश्चन में आउटफ्लो दिया था, एनपीवी दिया था, उससे इनफ्लो निकाला। क्यों निकाला? अरे सर हमें पीआई निकालना है। पीआई क्या होता है? Inflow upon outflow. पीआई क्या होता है? Inflow upon outflow. ए का इनफ्लो कितना है? 2,55,000 अपॉन आउटफ्लो कितना है? 1,80,000। करो भाई साहब, इनफ्लो अपॉन आउटफ्लो 2,55,000 अपॉन 1,80,000 कितना आएगा? 1.42 मतलब 1.41, 1.42 <clears throat> मतलब 1.41। समझा क्या? तो जब भी सम आता है कैपिटल राशनिंग का, हम लोग क्या लेंगे बच्चा लोग? पीआई निकालेंगे।
क्लियर है सबको? पीआई के लिए आउटफ्लो दिया था, आउटफ्लो से पहले क्या निकाला? Inflow. Once you got inflow can you find PI? Once you got inflow can you find PI? Inflow upon outflow से पीआई निकाला। अब बताओ बच्चों, एक बार पीआई मिल गया, अब रैंकिंग देने क्या है? जिसका प्रॉफिट इंडेक्स ज्यादा है उसको फर्स्ट रैंक। बोलो किसका पीआई ज्यादा है? सर ई का, ई को फर्स्ट रैंक दिया। <clears throat> 1.50 के बाद कौन है? 1.48, डी को सेकंड रैंक दिया। फिर कौन है? 1.42, डैन डैन, ए और सी में टाई हो रहा है, दोनों को भी दिया थर्ड रैंक। फिर 1.40 बी को दिया फोर्थ रैंक। सबको रैंकिंग समझा क्या? तो कैपिटल रैशनिंग के सब में पीआई निकालने का और एज पर पीआई रैंकिंग देने का, जिसका पीआई ज्यादा उसका फर्स्ट रैंक। ओके, अब इसका क्या करेंगे भाई साहब? हम कर क्या रहे थे? अरे सर 3 लाख का बजट था, 3 लाख के बजट में गुजारा करने की कोशिश करें। गरीब लोग 3 लाख के बजट में गुजारा करने की बात कर रहे थे। कंफ्यूजन क्या था? 3 लाख के बजट में कौन सा प्रोजेक्ट ले? हमने सबसे बोला चलो रैंकिंग को लेके आओ। <coughs> ई बोलता है मेरा रैंक पहले, मेरा रैंक पहले, पहले आऊंगा। चलो हमने बोला चलो ट्राई मारते। सबसे पहला कॉम्बिनेशन 1, ई को बुलाए। ई बोलता है मेरा रैंक पहले, पहले मुझे लो। ई बोलता है मुझे कितना लगता है? 60,000। ई का कितना इन्वेस्टमेंट है? 60,000। कैलसी निकालो, ई को 60,000 चाहिए, दे दूं क्या? अरे सर 3 लाख अपने पास है, कितने अपने पास है? 3 लाख। ई कितना मांग रहा है? 60,000। चलो ई को दे दो, फर्स्ट रैंक ई का। सेकंड रैंक किसका है? डी का। चलो डी को दो। डी कितना मांग रहा है? 75,000। प्लीज सुनना, ई ने कितने मांगे? 30,000। सॉरी, ई ने कितने मांगे? 60,000। डी ने कितने मांगे? 75,000। तो ई और डी ने मिला के कितने पैसे खाए? 1,35,000। अभी तक हमने ई और डी को फंडिंग दिया। अरे समझा क्या रैंकिंग हिसाब से? ई कितना मांग रहा है? 60,000। डी कितना मांग रहा है? 70,000। दोनों को मिला के कितना दिया? 1,35,000। बट हमारे पास फंड था कितना भाई? 3 लाख। आगे बाद में जाएंगे। 3 लाख का फंड था। ए को दो 60,000 गए, बी को दो 75,000 गए, कितने बचे? 1,65,000। ई और डी के बाद जेब में बचे 1,65,000। अब 1,65,000 लेके निकलो बाहर मार्केट में।
थर्ड रैंक पे, थर्ड रैंक पे ए भी था और सी भी था। थर्ड रैंक पे ए भी था, सी भी था। ए और सी दोनों झगड़ा करे, मुझे लो, मुझे लो, मुझे लो। ए बोलता है मेरा भी रैंक थर्ड है, मुझे लो। सी बोलता है मेरा रैंक थर्ड है, मुझे लो। आप बताओ किसको लू, ए को लू या सी को लू? फटाफट मेरे बच्चे मुझे बताएंगे, ए को लू या सी को लू, किसको लेना चाहिए? ए बहुत पीछे पड़ा है, मुझे लो, मेरा रैंक थर्ड है। हम ए को बोलेंगे भाई हाथ जोड़ के विनंती है, मत बोलो, फोर्स मत करो। बोलता क्यों? हम ए को बोलेंगे भाई ए तुझे मांगते एक लाख अस्सी हजार, पर हम गरीब लोग हैं, हमारे पास कितना है? One lakh sixty five thousand. A कितना मांग रहा है? एक लाख अस्सी हजार, हमारे पास कितने? वन लाख पैंसठ हजार। सफिशिएंट फंड है क्या? हम ए को फंड दे नहीं सकते। बोलेंगे भाई रिक्वेस्ट है, आगे बढ़ो। तो किसको मिलेगा? सी का नंबर आएगा। सी बोलता है मेरे को सिर्फ चाहिए एक लाख बीस हजार, और आपके पास तो एक लाख पैंसठ हजार है भाई, बड़े लोगों। तो सी को दिया हम लोगों ने। तो पहले किसको दिया? ए को रैंक वन के हिसाब से। फिर किसको दिया? डी को रैंक टू के हिसाब से। रैंक थ्री पे टाई हो रहा था, रैंक थ्री पे टाई हो रहा था, तो हमने क्या किया, ए को तो फंड कम पड़ रहा था तो हमने सी को दिया। <clears throat> अब देखते हैं, आपको ई का एनपीवी पता है क्या? सब में दिया है तीस हजार, डी का एनपीवी दिया है, सी का एनपीवी दिया है, सबका एनपीवी निकाला। मतलब हमने कॉम्बिनेशन वन में जो तीन प्रोजेक्ट चूज के, कॉम्बिनेशन में जो तीन प्रोजेक्ट चूज के, उनका एनपीवी कितना आ रहा है? एक लाख सोलह हजार। कितना बच्चा एनपीवी आ रहा है? एक लाख सोलह हजार का एनपीवी आ रहा है। ओके नालायक, एनपीवी मिल गया। कितना मिला? एक लाख सोलह का एनपीवी मिल गया। एकदम चिल मार के, एकदम चिल मार के। नेक्स्ट, किसने बोला इतना मगजमारी क्यों कर रहे हो? <clears throat> अब देखो क्या होता है, हमने ई को लिया, डी को लिया, ई को लिया, हमने बोला देखो ई का रैंक फर्स्ट था, पहले ई को लिया, डी का रैंक सेकंड था, डी को लिया। फिर सोचा थर्ड रैंक पे कौन थे? ए और सी भी थे। थर्ड रैंक के कौन थे? ए और सी थे। तो क्या था, बी बोलता है भाई एक काम करना, ये ए और सी दोनों भी थर्ड रैंक ले झगड़ा कर रहे, दोनों को भाड़ में जाने दो, आप मुझे बी को लो ना। हमारे से बी पिक्चर में कहां से आ गया? अब बात समझना, ई और डी को देने के बाद बजट कितना बचा था? वन लाख सिक्सटी फाइव में बचा था। अगर आप सी को लेते हो, सिर्फ सिर्फ कितना मांग रहा है? एक लाख बीस हजार। मतलब सी को एक लाख बीस हजार देने के बाद भी फंड बच रहा है, वेस्ट हो रहा है। तो बी बोलता है वेस्ट क्यों करे ना, मुझे दो, ये सी सिर्फ एक लाख बीस हजार ले रहा है, मैं तो तुम्हारे पास से डेढ़ लाख लूंगा, आपका फंड यूटिलाइज हो रहा है, अच्छी बात है। तो हमने सोचा काम करते, ई और डी के बाद ए को भी बाहर में जाने दो, सी को बाहर में जाने दो, हम चांस देंगे बी को।
ट्राई करने में क्या दिक्कत है? हमने ट्राई किया, फिर से ई का एनपीवी निकाला, डी का एनपीवी निकाला और बी का कितना आ रहा, एक लाख छब्बीस हजार आया। तो बताओ ये दोनों कॉम्बिनेशन में से कौन बढ़िया है? बोलो ये दोनों कॉम्बिनेशन में से कौन बढ़िया है? कॉम्बिनेशन टू जिसका एनपीवी ज्यादा है। उन्हें और एक कॉम्बिनेशन दिया है, अभी उसमें लॉजिक क्या है, और एक कॉम्बिनेशन दिया है, ये थोड़ा रेयर कॉम्बिनेशन, ज्यादा यूज नहीं करने का। ये क्या बोलता है, रैंकिंग भाड़ में गया रे, रैंकिंग भाड़ में गया, तीन लाख जेब में है ना, तीन लाख को पूरा वसूल करो, तुम इस तरह से वसूल करो ना, तीन लाख तुम्हारे निकलने चाहिए। देखो ना, ए कितना मांग रहा है, एक लाख अस्सी हजार, सी कितना मांग रहा है, एक लाख बीस हजार। अगर हम ए और सी दोनों को लेंगे ना, पूरा मसला क्लियर बेटा होता है, पूरा तीन लाख यूज होता है, पूरा फंड इस्तेमाल। तो हमने बोला, उन्हें क्या बोला, भाई ये रैंकिंग कुछ नहीं और गलत होता है, आप ए और सी को लो, पूरा तीन लाख यूज होगा। बट तकलीफ क्या है, जब एनपीवी निकाला, एनपीवी एक लाख पच्चीस हजार था, हमें तीनों कॉम्बिनेशन चेक किए, सबसे ज्यादा एनपीवी कॉम्बिनेशन टू का रहा था, तो combination two is the better combination. तो कैपिटल राशनिंग में हम प्रोजेक्ट ई, डी और बी को सिलेक्ट करेंगे, project E, D and B should be selected. तो हम ऐसे प्रोजेक्ट सिलेक्ट करेंगे जिससे फंड भी प्रॉपर यूज होगा और एनपीवी भी ज्यादा मिलेगा। अरे झेपा क्या नालायक, कैपिटल राशनिंग में सबसे पहले क्या किया, पीआई निकाला, पीआई से रैंकिंग दिया, रैंकिंग के हिसाब से प्रोजेक्ट को फंड दिया, पहले ई को फंड दिया, फिर डी को फंड दिया, झगड़ा हो रहा था। फर्स्ट ऑप्शन में सी को दिया, सेकंड ऑप्शन में क्या ला, ए और सी दोनों भी नालायक है, दोनों को निकाल और बी को फंड दो। ऐसा करके बेटा हमने जब देखा, हमें पता चला कॉम्बिनेशन टू का एनपीवी ज्यादा आ रहा है, तो कॉम्बिनेशन टू को हमने सिलेक्ट करना चाहा। रैंकिंग देंगे पीआई के हिसाब से, पर फाइनल डिसीजन लेंगे एनपीवी के हिसाब से, जिसका एनपीवी क्या है ज्यादा, वो कॉम्बिनेशन बढ़िया कॉम्बिनेशन है। आई होप आपको समझा, नालायक समझ में आ रहा है क्या? बोलो, it is a concept of capital rationing. मजा आया क्या? इस पे भी एग्जाम एमसीक्यू आ सकता है, बोलेंगे which are the following पर शुड बी सिलेक्टेड, नीचे ऑप्शन देंगे A B C project, C D E, A B D, बोलेंगे कौन सा प्रोजेक्ट सिलेक्ट करना चाहिए। क्वेश्चन आ सकता है, एमसीक्यू में आ सकता है बेटा जी। भारी क्वेश्चन था, मजा आया क्या? So it's end of the practical portion of capital budgeting. यहाँ पे कैपिटल बजटिंग का मेजर प्रैक्टिकल पार्ट खत्म हो चुका बच्चा लोग। तो कल हम लोग मिलेंगे फॉर the.